आज पढ़ेंगे घन मूल, घन तथा घन मूल, एक से पचास तक का घन है, इसका स्क्रेंसाट ले लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ें, दिखरा सभी को बढ़ियां से, पक्का दिखरा है, देखो, घन का मतलब होता क्या है, थोड़ा समझ समझा भी देता हूँ, बाकी आगे बढ़ते हैं, जैसे तीन का घन है, तो यह 27 कैसे आया, पता है तुम्हें, देखो भाई, यह ऐसे आता है, तीन का घन, मतलब कि 3 को हम ऐसे 3 बार गुड़ा करेंगे, तो 3 तरीका यह 9 और यह 3, यानि फाइनल में 27 बनाता है, इसी तरीके से आप और सब को समझ लेंगे, जैसे माल लो कि मैंने 8 को लेना चाहा, तो 8 का घन, मतलब 8 का 3 बार मल्टिपल, एफे, 8 एट जा 64, और 64 को अगर 8 में आप करोगे तो कितना होगा, 512, देखो यहां कहीं है, यह, कोई दिक्कत, कोई परिसानी, कोई तकलिफ नहीं न, यह चीज़ समझ गए, नितीस बाबू नंबर पर संपर करो, नीचे चल रहा है, साइलेंट बाद इपक, डॉन्ट कॉपी पेस्ट, कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, लेकिन किसी को कोई ब्लॉक भी नहीं करेगा, चलो, आईए, क्या पढ़ेंगे, घन तथा घन मूल, घन तथा घन मूल, चलो, मेरे भाई, यह बता मुझे सभी मांदारी के साथ, कि आप लोग घन जानते हो, लुहार का घन नहीं, यह हम लोग का घन जो यहां हो रहा है, बात को बुरा ना मानना, देखो, घन वाला मेटर मैंने आपको दिखा दिया, एक बार मैं फिर फे थोड़ा बेसिक चलूँगा, संख्या, घन, घन मूल, देखिए हम सिखाएंगे यहां पर आपको, ठीक है, हम यह नहीं कहाएंगे कि इतना बड़ा होई गया, गदाहा नहीं, तो सिख्या ना अभी तक अतना नहीं, हम बिल्कुल जीरो से सिखाते हैं, हम जानते हैं कि आपको नहीं आता है, नहीं, आप देखो कि कोई भी अगर एक बड़ा इंस्ट्यूट है, जिसमें 5-8 लाख बच्चे जुड़े हैं, तो यह थोड़े सब पढ़ाता है, छोटा मोटा चीज, हूँ कहता है, ससुरा भाईं तक तु यह न सिखा, का होई तो है फिर, कुछ ना होई, अईसा बात नहीं है, जब जागो तब ही सबे रहा है, चलो, नमबर, जैसे एक छोटा फा नमबर लिजी, अगर आप 2, 1 तो कोनो मतलब नहीं होता, वही सब आ जाता फिर से, इसका अगर घहन करेंगे साथी मेरे, तो यह होगा 2 का 3 घात, इसका मतलब यह होता है, कि 3 घात है, तो इसको 3 बार आपस में गुड़ा करेंगे, ठीक है, यानि फाइनल में इसका, अगर हम multiple कर लेंगे, तो यह 8 आएगा, कितना आएगा 8, इतना भी गंदा लिखने की, कोई जरूरत नहीं है, इनको हम इधर ले सकते हैं, हमारे पास जगा है पर्याप्त, ए रुकना, साइड में खिसक गया ना यह, आएए, जिनको जीरो से सीखना, यह कलास सिर्फ उनी के लिए है, बाकी लोगों के लिए नहीं है, अब 8 का क्या करेंगे, घनमूल, आफे, घनमूल कैसे करते हैं, सब बता रहा हूँ, बेसिक बेसिक प्यार से समझो, देखो भईया, जो यहाँ पर यह आपने तीन बार घात लिखा था ना, दो का तीन बार ना, वही चीज इसके अंदर में आएगा, यहाँ पर, क्योंकि टू को हमने थीरी टाइम मल्टिपल किया था, तो आठाया था, घनमूल में तीन-तीन का जोड़ा बनाते हैं, क्या करते हैं, तीन-तीन का जोड़ा बनाते हैं, आपने अब तक जोड़ियां दो-दो की बंती हैं सुना होगा, लेकिन इसका ल्यूग में तीन-तीन की भी बनने लगी हैं, कौन-कौन पता हैं, पती-पत्नी और वो, वो मतलब एक्स्ट्रा फेर, समझ रहो, आपको याद करने के लिए बताया बाकि उसका कोई मतलब नहीं यहाँ पे, चलो ठीक है, समझ में आ गया, तो घनमूल में कितने-कितने का जोड़ा, तीन-तीन का, ठीक है, तो यह हो गया घनमूल, मतलब, आठ का घनमूल कितना, दो, अब चलो आगे देखो याँ पे, समझो भाया, यह हो गया, तीन संख्या ले लीजिए जैसे, यहाँ पर हाँ, एक चीज आपको और समझना है, अगर इन्हें आप प्यार पे देखो, और इन्हें देखो, तो दोनों सेम है की नहीं, यानि हमने सुरू जहां से किया, और खतम जहां पे किया, सेम हुआ की नहीं, यही मैं आपको अंतर सिखाना चाहता था, मेरे प्यारे साथियों, कि जो नंबर होती है, उसका घं करने के बाद, एक ऐसी संख्या आ जाती, जो बड़ी से होती है, और फिर उसका जब घं मूल निकालते हैं, आप जैसे नाम में छिपा है, घं धन मूल, ठीक है, तो जो घं आपने करके संख्या प्राप्त किया है, उसका मूल संख्या मिल जाती है, रूट मिल जाता है, यानि उसकी जड मिल जाती, वो जहां से उत्पन हुई रहती है, जैसे संख्या आठ है, तो यह क्या है, किसी का घं है, थो किस संख्या का घंण है? इसका घंण मूल निकालेंगे तो वो संख्या मिल जाएगी, जैसे 8 का घंण है, तो मैंने क्या किया? उसका घंण मूल निकाला, तो आ गया, तो क्या है? 8 का मूल है, ठीक है? पीबियार स्टेडी सबोर्ट आप नंबर भी कमेंट किया करिए ठीक है सिर्फ नंबर पे संपर करिए मत बोलिए नंबर भी लिखिए कमेंट में आप तो ये छोटी सी बात थी एक और आगे बढ़ें ठीक है आए देखिया और आगे संख्या मान लिजे मैंने ले लिया तीन अब साथी मेरे तीन का आप घं करोगे तो कितना होगा तीन का तीन बार गुड़ा यानि फाइनल में कितना आएगा 27 कितना 27 अब आप इसका क्या करोगे अब 27 का आप क्या करोगे इसका 27 का करोगे घंमूल ठीक है जैसे अभी मैंने बताया इसका भी जोड़ा बनाओगे वजसे ही तीन गुड़ा तीन गुड़ा तीन इसके भी तीन-तीन के पेर बनेंगे फाइनल में एक तीन आएगा किसी को कोई परिसानी नहीं न अभी तो इस्टार्टिंग है अब थोड़ा और आसानी होगी आगे पेज में आओ देखें मान लो कि हमने एक कुश्चन लिखा कुश्चन नमबर इसको वन मानते हैं चलो बहुत छोटा सा कुश्चन है हम कहें कि चासठ का घनमूल क्या होगा अदिकांस लोगों को आता है फिर भी इसे देखेंगे क्योंकि उन्हें गड़े सीखना है कितने लोग बता लेंगे ? बहुत अच्छा, काफी बच्चों को मालूम है, काफी लोगों को नहीं मालूम है, जिनको नहीं मालूम है, हम उनी के लिए आएं, चलो देखो, सबसे पहले इनका क्या करते हैं, आप भाजी गुडन खट, एक सम संख्या है, एक भाजी संख्या है, तो ये दो से completely divide होगी, करोंगे मेरे साथी, तो कितना आएगा, बत्तिष आएगा भाजफल, 32 को जब आप 2 से divide करोंगे तो कितना आएगा, 32 को जब आप 2 से divide करोगे तो आएगा, आपका काव आएगा, या रुक्चा, 16 आएगा 16 को 2 से डिवाइड करोगे 8 आएगा 8 का 2 से जब भाग करोगे 4 आएगा 4 को 2 से भाग 2 आएगा 2 को 2 से भाग करोगे 1 आएगा ये क्या है 8 के अभाज जे गुडनखंड प्राइम फैक्टर है Mr. and Mrs. क्यत्ति बारा भया गिना एक दाएं 6 आ रहा न भाईजा इनके काकर बस भाईएब लोग अब पेयर बन उबा पेयर जोड़ा जोड़ा बनना बहुत जरूरी इनका तभी घन्मूल आएगा तो जोड़ा इनके दूढ़ी बना है एक जोड़ा से एक दो बाहर दूपर के जोड़ा से दूपर का दो समझ में आ रहा है सुमन कुमार सत्या अब प्रियंका भर्द्वाज सीला कुस्वाह गीता अस्वनी बिजय रुबी राहुल लक्षमी अर्मान मनोज प्रितम सिंग सोबित यह है घनमूल घनमूल का बिल्कुल बेसिक यहीं से सुरू होती इनकी कहानी इनकी स्टोरी यहीं से है अगर आपको गड़ित सीखना है तो PVR स्टड़ी आपके लिए एक वर्दान साबित हो सकता है बसरते आपको बिल्कुल दिल लगा के वो अच्छी वाली मौबबत मैट से करनी है अरे वही जिसमें नीद नहीं आती है चैन नहीं आता है है ना और मैं खड़ा रहा जमी चलने लगी तो आएगा मैथ जरूर आएगा लेकिन उतनी वाली मौबबत हो जाएगी तब जब मैथ पढ़ने लगो और नीन्द ना आए है ना यही तो अंतर है यह मैथ में और उस वाली मौबत में इसमें जैसे किताब लेके बैठो नीन्द आ जाती है और उसमें जब भी लग गए तो नीन्द भाग जाती है क्यों ऐसा क्यों सोचो और बताओ जो हमारे संख्याएं बहुत ही कम है गए देखो यहां पर समझो कासे है अर amazed को छोड करके क्योंकि वहन जो है यह फूर्ट संख्याद संक्या भी इस सभी संख्याओं का अभाज गुडण — घंड लिए इसकी कौई बैलू नहीं होती है जिंदगी में जिससे आप ना कहते हैं व dif कि समझ लेगा तो वही हाल है यह सब को हद ज्यादा भाव देता है सभी के फैक्टर में आता इसलिए कहीं वनको ने लिखा जाता जल्दी से मतलब कहीं गुणा में है या भाज इंखंड में भी है तो अनको लोग इगनोर कर देते हैं तो ऐसे लोग जिंदगी में आपको इगन इसका सबसे पहले अभाज गुणनखंड करेंगे अभाज गुणनखंड में जरा ध्यान से देखिए इसको यह समसंख्या नहीं है क्योंकि इसका लास्ट का अंक 02468 नहीं है तो यह दो से पूरता विभाजित भी नहीं है क्योंकि दो का जो फुली डिविजिबिल्टी होगी इनके अंकों का योगफल आएगा दो एक तीन पांच आठ आठ तीन से विभाजित नहीं है सो तीन से भी यह नहीं होगा चार के भी भज़ता नियम में आगे बढ़ोगे तो चार का विभजता नियम लाश्ट के दो आंक मिलकर चार से कटने चाहिए इसमें ऐसा नही झाल भी यहां आएगा ठीक है लेकिन इसको लिखा नहीं जाता है इसको छोड़ देते हैं उनको इसका कोई मतलब नहीं नहीं हो लिखते हैं और यह आ जाता पंस तो ये था बिल्कुल बेसिक वाला सिस्टम की आप घनमूल कैसे निकालेंगे इससे छोटा कोई नहीं पढ़ाता है कि कोई पढ़ाता है बता तो मुझे कोई पढ़ाता है कोई इंस्ट्ट देखे हो ऐसा जहां पांच लाख दफ लाख बच्चे जुड़े हों और वो ये घनमूल पढ़ाए गोर बेज़ती है इसमें गल्फेंट छोड़ के भाग जाएगी गुरुजी की कहेगी तुमको कुछ वावजात नहीं सिखाओ हम कहते हैं हमारी जाए तो जाए लेकिन बहुत से लोग की इसकी वज़ा फिचली जा रही उनकी दुरुख जाए इफिलिए इसको सिखाते है समझ रहे हो कि नहीं बहुत बड़ा दुख है ये जो इनको गड़ित नहीं आती उनसे पूछो कितनी तकलीफ है उनने इसलिए हम बिलकुछ सुरू से पढ़ा रहे हैं एकदम जीरो से हमारी कोशिस है कि सब को आना चाहिए सब को आना चाहिए चलो भाई आगे अब कुछ बड़ी बड़ी संख्याओं के भी घनमूल कर लेते हैं थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं मान लो मने ले लिया 27 चौवालिस तीन नंबर है न यह कि चार है इसका घनमूल क्या होगा आप सभी इमानदारी के साथ क्या बता सकते हो आप सब में बताओ इमानदारी के साथ बताओ इसका घनमूल कर लोगे तेरा आएगा बारा आएगा चौदा आएगा या डी वाला है इसका ग्यारा आएगा बताओ क्या आएगा गीता बर्मा अस्वनी सहाना खातून बबलु राय आर्ति सिंग निया तिवारी पूजा सुकला राहुल सर्मा अनवी मेनिका साइलेंट बवाय दीपक पारबती सर्मा प्रियंका भरतवाज बहुत से बच्चे जुड़े हैं लेकिन मुझे सिकायत है आप से कि आप सभी क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं आपके लिए सब कुछ कर रहे है आपको सिर्फ एक बटन टूच पर न ऑसको चूना चुप से प्यार से बस ऐसे अब वह भी नहीं कर पा रही हो तो मैं क्या करूं चलो देखे जिनों ने इसको देखा प्यार फे किसको देखा इसको देखा वो आंसर बता लेंगे इसको देखा-ता प्यार फे ऍथा तू नहीं देखा था न अरे गदह गदहा क्ईल डेखो लिए यह समझो न ई रुख आपको घंयाद होना चाहिए अगर आपने पचास तक के घंयाद कर लिए तो बहुत सारी संख्याओं के घंमूल आपको चुटकियों में पता चल जाएंगे और अगर आप competitive student है तो आपके लिए सिरह माने रखता है तरीका नहीं देखती दुनियाнитьव देखती है effort को हता है इसका अन्सर कैसे होगा क्यूं होगा अब हम इस पर चर्चा करेंगे तो पहिए सबसे पहले इनके अब हाज गुड़न खंड करोगे आप 27-44 के यह क्या यह सम संख्या है एक बार हां या ना में जबाब दीजिए यह एक सम संख्या है बिल्कुल सही क्या है यह सम संख्या है इनको दो से हम अगर डिवाइड करेंगे तो दो एकम दो और दो त्याइए छे ठीक है और दो सत्च चौदा ओके दो एकम दो दो त्याइए छे और दो सत्च चौदा दो दुना चार कौनो दिक्कत ना किसी को जिन लोगों को लागरा है कि 1372 कैफे आया वो यहां देखे मगर प्यार फे इधरे देखो आई फे आई से आवा भाया दो एकम दो सताथ उताल लो दो त्याइए छे गटाने बेक आया उपर चार उताल लो दो सत्च चौदा उपर से चार उताल लीजिए दो दुना चार इफी लिए हम जब दो से भाग किये हैं तो हमें वन्स त्री फेवन टू मिला है यही वो तरीका है यही वो कारण है समझ में आगे सभी को किसी को कौनों दिक्कत परिसानी तो मुझे एक बार हाँ बता दीजिए इमांदारी के साथ नहीं ना पका आगे बढ़ें फिर चलिए थोड़ा थोड़ा हिलते रहना चाहिए नहीं तो लोकों को लगेगा यह रिकॉर्डेड क्लास है बोलो नहीं रह प्रिकॉर्डेड क्लास तो आजकल गुना हो चुकी है ना अटाओ इनको बगाओ चलो दू छंग बारा और यह बने भाईया आएक एक ठी एक बन जाए सतरा हो जये तो दू यठे शोला और दू छंग बारा कि दू त्याइशा दू चोग आट दू त्याइशा तीन सो तिरालिस किसका घन है इनका घन मूल करेंगे मेरे यारों इनको ऐसे लिखोगे प्यारफे दो तीन टाइम है पेंज तीन बार साथ भी तीन बार है इनमें तीन तीन का जोड़ा बनता है मैंने स्टार्टिंग में बताया है कि की तीन तीन का पेर बनाओ गए इसमें से आएगा एक इसमें से आएगा फाइनली फूर्टिन आएगा तो यह वो कि तरीका था जिस टरीके से फूर्टिन आता है दू एक नूर समझ में आ रहा है अभी भी अधिकांस बच्चे सेशन को लाइक नहीं किये हैं आपकी जिम्मेधारी है कि कलास को लाइक करें तुरंद लाइक करें देर ना करें ये बहुत important message दिखाने वाला हूँ कहां पता हैं देखा देखा तो तुहीं लोग का दिखावे वाला ही जितने भी candidate जुड़े हैं याद रखें दिल में बसा लें जिगर में बसा लें कि ये सेशन सिर्फ लाइब देख सकते हैं ये बैच यूटूब पर मैं जीरो से बिल्कुल फिरी पढ़ाऊंगा अगर आपका आज पहला कलास है तो आप नीचे दियेगे नंबर पर मैसेज करिए आपको सारी कलास का लिंक मिल जागा इक अठा आज तक जो चली है लेकिन आज के बाद आपको रेगुलर लाइब आना है लाइब कलास इंड होने के बाद इसके recorded वीडियो बाद में डाउनलोड करके देखने के लिए नहीं रहेंगे ठीक है तारे वीडियो कभी नहीं मिलेंगे आपको यूटूब पे या जितना खोजना 9 पीम से 9.40 पीम के बीच आप लाइब आओ ये टाइम है कलास का सारा काम धाम छोड़ के आओ अगर आपको गर्ज है फ्री पढ़ना है तो और सिखाने की पूरी गारंटी है गड़ित नहीं आती है तो निकाल लीजिए टाइम 40 मिनट जिंदगी के लिए जिंदगी बनाने के लिए 40 मिनट निकाल लीजिए छोड़ दीजिए पूरी दुनिया 40 मिनट के लिए और इंटरनेट बचा के रखिए भगा दीजिए बेबी बाबा को 40 मिनट के लिए इंटरनेट बचा के रखिए इंटरनेट खर्चा मत करिए साम के लिए आईए एक और कुश्चन कुश्चन नमबर कितना होगा पांच अच्छे लिख लो भई फटफट चलो इसका अंसर हर कोई बता लेगा मुझे यह बताओ का घनमूल इस पे मान मतलब हो आल्रेडी घनमूल शिपा है कितना आएगा बताओ तेरा तस ग्यारा अठारा इमानदारी से बताओ कितना आएगा अद्दस छे सो अड़ा तालिस का देखो इसका मान कितना आएगा भाई साहब चलो छे नंबर में बताईए जबाब दीजिए मैं बता रहा हूं तरीका कोई दिक्कत की बात नहीं है दिपक अपना नाम थोड़ा सही कर लीजिए तो अच्छा लगे मुझे थोड़ा अगर हो सके तो नाम जैसे नाम बना लीजिए पूरे गाउं का नाम मिला की जोड़े हो हूं तरीका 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 पांच नंबर है अगर इसका सी सही है तो आप कमेंट में लिखिए पांच सी आप ग्यारा मत लिखिए अगर छे नंबर का जवाब दे रहे हो अगर इसमें ए सही है तो आप बताओ छे ए कमेंट में बस इतना लिखना है बहुत अच्छा जिनको घं याद होगा उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि ग्यारा का घं 1331 होता है तो इसमें आपका पांच में सी सही है बटेमा यह नहीं सही है बहुत अच्छा इसमें आपका डी सही है डी दफ 1648 जो है वो बाइस का घं है दफ 1648 का घं मूल बाइस है समझा ना नेहा समझ में आ रहा है दीपक पतिक्छा हीना बिजय अच्वनी मोहीत देव धीरज तो दफ 1648 कैसे आता है आओ दिखाता हूँ दफ 1648 का घं मूल देखना है मगर प्यार से मगर बोर्ड पे देखना है मुझे नहीं देखना है कुछ लोग मुझे को देखके गड़ बड़ा जाते है अब बाद में मैं फेस देखो वाटसाप पे आया रहता है हमारे साथ ही लोग बहुत मज़ा लेते हैं कहते हैं क्या क्या बोलते हैं बच्चे आपसे हम कहते हैं बच्चे थोड़ी हैं वो बच्चों की उमीद करने वाले हैं चलो देखो आगे ये क्या एक सम संख्या है और एक भाजे संख्या है तो ये क्या होगा दो से पूर्णता विभाज्य है आप दो से भाग करके इनको देखिए दो पंचे दस दो त्याई छे और दो दुना चार और दो चौकाट क्या ये सही हो सकता है जरा एक बार सोचो कि 10,648 का आधा क्या होगा 10,648 का आधा क्या होगा 5,324 छोटा छोटा पार्ट में सोचिए 10,000 का आधा 5,648 का आधा भाई 600 का आधा 344 सही है फिर से आप इनको दो से भाग करोगे तो दो दुना चार ये बन जाएगा तेरा दू छंग बारा फिर ये बारा दू इचंग बारा दू दुना चार देखिए क्या ये सही है फिर से तीरपन सो चौबीस का आधा कितना होगा भाई 5000 का आधा 2500 होगा और 324 का आधा देड़ सो बारा देड़ सो बारा मतलब मतलब एकस बाफट है कि अब पचीश सो में एकसो बाफट जोडबा तो च्पबीस सो अथट होई सही । भी तो फिर दूसे भाग दूए कम दूए त्यांइशा दूए शाद दूए अच्छा तेरा सो एकतिस का कहुं सुने रहा क्यों जोने कहां से आवा था इकोंने गाउं से लोग कामा सकल देखे आया का कुछ लोग ऐसे है न वह चुप चाप ऐसे देखाता है इसे लागता है बस आद जोड़े वैठान सीरियल चलता है माह भारत चलता है मतलब रामायड चलती है बस बगवान की जय हो बीच-बीच में हाद ना जोड़िए कांपी पैन लीजिए और लिखिए और बताईए अब ठंडिक टाइम वह इसे भी आ गया है कुछ लोग राजाइम गुस गये हैं न कांपी लिए ना पैन लिए ना कलम लिए देख रहा हम सोटर भी नहीं पहिने हैं और यह दाउड रहे हैं रंगे पर बताओ मैंने बताया ना कि मैथ में वो आली मुहबबत करनी है जो अपने उससे करते हो इसमें सब हमारे उसी एज गुरूप के हैं सब समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ तेरी और मेरी मुहबबत में बस फर्क है इतना कितना कि मुझे सिर्फ तुम से मुहबबत थी और तुमको हमसे भी मुहबबत थी कितने लोग समझ गए देखो अभी नहीं समझें तो वो समझ जाएंगे कलास में पूरा निंट तक बनिएगा और वो जो 11 है न उसका क्यूब है 1331 क्या है क्यूब है तो ठीक है 11 फिकटेगा यह 11 एकम 11 और यह हो गया कितना 23 तो 11 दूना 22 और 11 एकम 11 11 गयरा हमें 121 गयरा हमें बताने वाला कुछ और था लेकिन मेरी लाइन कहीं और गूम गई थी अभी रुको बताता हूं वो इनका तीन तीन का पेर बनाओ गए 11 दूना 22 यानि यह कैसे आया इनका घनमूल आ गया ना सभी समझ गया ना कि समझ में आना चाहिए और जागते रहों आप लोग इसलिए आपको बीच बीच में कुछ थोड़ा बहुत चुटकुला भी मिलते रहना चाहिए है ना चेंज होता रहना चाहिए बीच बीच में जैसे साट वीडियो में देखते नहीं हो आंटी भावी लोग लगी रहती है ददद सिकेंड में है ना लोग देखते रहते हैं दो तिन तिन गंडे तो मेरे पास चेंज करने का ज्यादा कुछ नहीं है तो मैं मुही धर उदर बन इसका मान बताइए घनमूल में इमानदारी के साथ बताना बिल्कुल पूरा इमानदारी फूल इमानदारी 40 35 48 42 कितना आएगा बीजय नेहा गीता एमडी सानवाज जल्दी करें और फटाफट सेशन को लाइक भी करें आप लोग देखो लाइक नहीं कर रहे हो बगल में एक हर्ट वाला चिन बना है उसको भी नहीं कोई क्लिक कर रहे हैं कर रहा है कि कुछ तो करो ना यार कि वेरे गुड़ चलिए आए देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वह सही है 42 कितना है 42 सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है नेहा तिवारी मेनिका गौतम धीरज प्रियंका सुमन गुफरान आए यह 22 आएगा कितना आएगा 22 तो जिनको मैथ नहीं आती उनको मैं एक ट्रिक बता रहा हूं जुगाड बता रहा हूं कि जितनी ज्यादा आपको आपके उनसे मौब्बत है किससे पता है जिससे भी हो तुम्हें बालूम नहीं होगा को पाप नहीं है से कर लो लेकिन दोनों में अंतर देखो तो में की किताब खोले के पवेट आती सामझ में नहीं यह उसमें आने के बाद पिर नहीं आती है राट बीजाती है यहां दीन पिर दो तो ईससे future की और ब Griff neutr लगता है पिर देखिए नींद नहीं आएगी तो फिर आने लगेगी नींदी बीमारी है किन्यों किसी भी काम में नहीं आता है अच्छा लगता उसमें किसीभी काम में नीन नहीं आती रहीग है इस लिए कि यह संख्या क्या सम है और भाज्य है तो दो से दिबाइड होगी ठीक है दो से क्या होगी देखो यहां पर कैसे आईए यहां पर देखिए 74088 अगला ओजैना पढ़ा आCL沒有 अग्या नहीं क्योंकि आगे बड़ी बड़ी संख्याएं होंगी दिख्कत हो सकती कि एक बाजैना नियम पढ़ाया गया की नहीं कि अगहाइज 50 है कि ना को नोहरीं बताइए इसका मतलब इसका मतलब भाज़े संख्या थीक है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले इनको दो से भाग करेंगे एक सैफी नाम से कोई कमेंट आ रहा था इनको आधा गंटा के लिए होल्ड किया गया है आप यह कोई कामेंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि जिसको हम पसंद नहीं है उसको हम पसंद करते नहीं है आईए दो त्याइए छे और यह दो सद चौदा दो त्याइए छे और दो सद चौदा तही है चोहत्तर हजार अठासी का आधा सैतिफ हजार चौवालिस अब इनको देखिए लाश्ट में चार है सम संख्या है और भाजी संख्या भी है तो दो से फुल डि बाइड होगा दो से फिर से भाग करेंगे आप तो दो एकम दो ओ अठे सोला ठीक है बचे गाई किधर जाया गाई हो जा dumped 10 दो पंचे दस दो दूना चार दो दूना चार दो चंग बाराद दो एकम दो अच्छा ये बानने भी 61 कहीं सुना था हमने बच्पन में कहां से आया भाईया ये एक किस संख्या का घन या वर्ग है बताओ जबाब दीजिए किस संख्या का वर्ग या घन है जबाब दीजिए फटाफट चलिए जल्दी करिए दस बज़े वाली कलास आज चलेगी नहीं मैं बेसिक मैं दो घंटे पढ़ाऊंगा इसे मज़ा आएगा ये किस संख्या का वर्ग या घन है जबाब दीजिए फटाफट दीजिए दिवाली बाद चलेगी दिवाली बाद ने काओ तो ये भी चला दूंए ये किस संख्या का वर्ग या घन है बताइए अग्या घन है थोड़ा रुकना गनमूल चल रहा है ना आज ओके थोड़ा सा मुझे टाइम देना मैं आ रहा हूं आ रहा हूं आ रहा हूं बस आधा मिनिट बहुत अच्छा बेरी गुड गुफ्रान खान का अंसर आ चुका है सुमन का आ चुका है हुसाइन अब्बास बेरे गुड एक और लाइबी स्टार्ट कर दिया कोई सेशन को छोड़के उसमें नहीं जाएगा ठीक है जो डियलेट वाले बच्चे बेट करते हैं जिसमें उसको भी मैंने शुरू कर दिया है तो इसमें छोड़के कोई वहां नहीं जाएगा ओके चल भाई ठीक है बहुत अच्छा यह 21 का है कि बेरी गुड़ एक इसका है जलो भाई यह कैस का है तो यह कैस का घंद क्या है कि 9261 21 से इसको भाग करेंगे कितनी बार जाएगा 21 का 441 होता है होता है न तो बीना भाग वाक किये डारेट तुम्हें यहां चार चार एक लिखो और 21 से इनको भाग करो यह कैस लिखो सही है हमने बिल्कुल दिमाग नाम का चीज पर योगी नहीं किया इसमें अई पता नहीं सही हुआ कि नहीं हुआ नहीं लगाया दिमाग तो देखो एक बार दिखाई देता हूं कन्फूजन में होंगे ना कुछ लोग देखो जो सही है न ठीक है तो सब सही है अंत भला तो सब भला इनको दो-दो का पेर बना वहिया एक में से एक दो बाहर निकला दूसर के में से एक यह का इस बाहर निकला इनका multiple किया बैलिफ हाया यह answer है क्या है यह answer किसी को कोई तकलिफ इसमें तो मुझे बता दो हाँ yes कोई परसानी नहीं न एनी डाउट एनी दिक्कत नहीं ठीक है तभी एक बार हाँ बोल दें अगर समझ में आ गया पूजा याद हो आयागा समझ में रुमन कुमार आपको भी आ गया अगला एक और भी नेक्स्ट घनमूल का कुश्चन सांती फे और प्यार फे देखना अब अपसांती और प्यार दोनों न मिले तो केवल कलास देखना अगर अगर घनमूल कि इसका घनमूल क्या होगा वाजरा एक बार सोचिए फिर में में मिटा दूंगा आपसन चलो भाई एक्क्यावन और तालीस एक्टालीस और फिप्टी फाइफ कि एनिवन कोई आंसर देगा चल बाई जल्दी रेडी यास यार इसको मैंने लाइब तो किया बट अनलिस्टड करके कि क्या भी मारी है यार यार इसको बताता हूं बिल्कुल बिस्तार से इसमें सबसे पहला अंसर अगर कोई दिया है उनका नाम है गुफ्रान खान और अस्वनी सुमन प्रिया सुकला प्रिया सुकला जी आपका बात विल्कुल सही है कि उसको हम 21 की जगा तीन और साथ से डिवाइड कर सकते थे लेकिन लेकिन हमने अभी घं दिखाया था आपको संख्याओं का तो उसका डारेक्ट परियोग कर सकें इसलिए मैंने वैसा नहीं किया बाकी बेसिक में वैसे ही करना चाहिए था चलो आगे बढ़ें आईए इसका करेक्ट आंसर है ये 55 कैसे करेंगे चलो देखें आगे आईए डियलेड वाली क्लास सिर्फ अप्लिकेशन में चल रही अभी और ये दिवाली बात चलेगी यूटूब पे अभी नहीं चल रही है यूटूब पे दिवाली बात चलेगी एक सो चाचट तीन सो पचत्तर बढ़िया गुड देखें लाश्ट में फाइफ है तो ये संख्या सम तो है नहीं और सम भी नहीं है और ये दो से पूर्चा विभाजित भी नहीं है क्योंकि लाश्ट कांग पांच है अब सवाल अगर क्या ये तीन से पूर्चा विभाजित है उसके लिए इसके अंको का योगफल तीन से विभाजित होना चाहिए अंको का योगफल होगा छे एक साथ छे तेरा तीन सोला चार बीस तीन तेईस पांच अठाइस अठाइस तीन से पूर्चा विभाजित नहीं है तो ये तीन से विभाजित है ही नहीं है अब हम बिना सोचे समझे पांच से भाग करेंगे पांच से पक्का है तो पांच से भाग करिए इनको इनको पांच से भाग करिए करिए तो पांच यहीं पंदरा यह बचे एक हो जाएगा सोला फिर पांच यहीं पंदरा फिर बचेगा एक हो जाएगा तेरा तो पांच दुना दफ बचेगा तीन हो जाएगा साथिस और पांच सते पैतिस से गुड़ा करिए कितना आएगा एक बाट राई करिए भिक्की समझ में आ रहा है एनी डाउट नहीं ना जो कंडिडेट इस क्लास में डियलेड के उद्देश से आये हो कि हम डियलेड वाला पढ़ेंगे तो बाबु वो समझ ले कि डियलेड वाला क्लास आपका नेक्स्ट वीडियो में आएगा जो कि कुछ बच्चों को इसका लिंक टेलीग्राम पे दिया गया था कि इसमें डियलेड पढ़ाया जाएगा सिकंड समेश्टर का अर्जुन बैच तो जो अभी इसमें नहीं चलेगा आज बढ़िया है ना आए इनको फिर फिर हम पांच से डिवाइड करेंगे एक बार चेक कर लेना घडबर तो नहीं है न इस अग्शंग 30 यह हो जायाँ गाटीन हो जायाँ का 32 फिर 35 अ कि बच्चेगा दो हो जायाँ गए 25 25 बचेगा हो जायाँगा 25 पच्चंपचीस 35-291 किसी का आ रहा है सुमन सैफी सही है आपका पक्का कभी नहीं सही है पूरी तरह गलत है किसी का मन में कोई और डाउट है तो मुझे बता दो एक बार बहुत अच्छा लौकुस आर रहा सही है ठीक है आगे बड़े अच्छा च्छट पच्पन को अगर आप 5 से गुड़ा करिए तो 33-255 तर आएगा फिर फिर इनको 5 से करिए 5 एकम 5 यह हो जाएगा 16 पांते ही 15 एक बचा हो गया 15 फिर पांते ही 15 पांच एकम 5 अब देखिए 11 का बन गया 11 का घं 1331 होता है तो 11 से भाग करोगे 101 आएगा ठीक है तो फाइनल में क्या आएगा तीन बार 5 पांच पांच और ग्यारा जो है तीन बार फाइनल में आप इनका जोड़ा बनाओगे तीन तीन का जोड़ा बनेगा एक पांच निकलेगा जोड़ा में से के ग्यारा निकलेगा फाइनल में पज़ बनाएगा अंसर पार्थ कुमार नया टॉपिक नहीं लेना का यहां पर यहां पर सबको समझ में आना चाहिए प्रिंसी यादो समझ में आया असुतो सभी को समझ में आ रहा भईया एकदम मस तरीके से तो आप लोग सेशन को लाइक भी करिए देखिए आदा फिजाता ना बच्चा लोग लाइक नहीं कर रहा है चलिए फटा फट लाइक करिए तुरंट तब आगे बोलूँगा नहीं मैं एक लबज नहीं बोलूँगा अब अगे चलें तो ये था घानमूलूँगा अब अबीस में और भी बहुत सारे हैं घानमूल के कुईस्चन जैसा कि मैं लिख दिया 1728 का बताओ कितना आएगा कुईस्चन नमबर यहां लिख दो पचीस अच्छा लगेगा अच्छा लगेगा बता दो फिर अच्छा लग रहा इसी पर 1728 का घानमूल कितना होगा यका इस बारा तेरा पचीस अच्छा अ कि बयाली साट सो पचत्तर का बताओं कि सभी पूर्ण गन संख्याएं है अ कि बताइए भाईया बताइए फटा-फट बताइए तो बीच में ब्रेक होगा ना क्लास का टाइम ओबर हो गया है कि राहूल सर्मा यह लाइब पीवियार स्टडी एप दिवाली बाद चलेगा दिवाली बाद वह से चलना चाहिए अभी और ना कुछ क्या कह रहे हो है किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दो इमानदारी के साथ नहीं ना नो डाउट किसी को नहीं तो प्रैक्दीस भी बहुत ज़रूरी है आपको गहन याद होना चाहिए बिल्कुल वैंसे याद होना चैसे आपको आपका नाम पता है जैसे आपका कुई नाम पूछा आपने का मिनाम पंक जैसे नाम मेरें और यह तो नहीं करतें कोई आपका आप कुछ लाते हो थोड़ा देर सोचते हो थर्थ प्र बताते हो। में अपर लेकं साब किताब करते हो नहीं तो आपको घन याद होना चाहिए जैसे मैंने का 21 का घन 62, 20 का घन 8000 10 का घन 1000, ऐसे याद होना चाहिए आपको तो बहुत अच्छा 25 नंबर में अगर हम सही जब आपकी तरफ आगे बढ़ते हैं तो 1728 का आएगा 12 क्या आएगा 12 26 नंबर में अगर आगे बढ़ेंगे तो 35 आएगा सी वाला 35 आएगा सुकला जी का सही है पुजा सुकला, प्रिया सुकला, परतीक सुकला मोहित, सुभीस निवास कुमार स्वेता तिरपाठी, हीना खातून आगे बढ़े कोई दिक्कत परिसानी नहीं न देखो भाई, नाम जो है न कुछ भी मिल जाए उसमें से एक पार्ट जिनके डबल होते हैं तो मैं बोल देता हूँ एक दिन एक लोग बोल रहे थे कि आप जो है ऐसे ऐसे कमेंट बोलते हैं आगे पीछे किदर से भी और दूसरी बात आज कल मीडिया वाले इतनी गंदगी फैला रखें तुमको पता हैं पता है कि नहीं अभी देवरिया में इतना गंदा कांड़ हुआ था इतना दुखत कांड़ हुआ था उसमें दिखा रहे थे कि देवरिया में जो है यादों औ सब्सक्राइब करूंगा कि जितने भी यह गंदे चैनल है मीडिया के नेशनल लेबल के इन समको बाइकाट करें कभी नूज ना देखे कोई मतलब नहीं सिर्फ बढ़काते हैं बस एक चोटी सी नूज पाएंगे 10-15 सिकंड की उसी को दिखाएंगे वलीबुड का आप लोग तो समझें पढ़े लिखे और पड़े लिखे लोगों को राजिनीती में नाएं परकार से पड़े लिखों को जितायें यह कहना आज कर भी एक क्राइम वर्ड हो चुका है पड़े लिखे को दीजी अगर कहें दिया तो यह गड़वड है ना यह वी एक परकार से अपराद है कहना जलो देखिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं ऐसा कुछ केस हुआ इसले मैं ऐसा बोल रहा हूं भी हाली में आईए आगे कुछ टॉपिक पर बढ़ते हैं अट्थावन बत्तिस इसका क्या आएगा अंसर बताएगे इसका घनमूल क्या होगा कि एनिवन कोई बताएगा कि अग्या अगला कुश्चन यह सब्ताइफ नंबर आप माल लीजिए इसको आपसन भी दे दूं क्या सब्ताइफ नंबर माल लीजिए तेरा टत्रा वनाइफ या ठारा अठाइस नंबर माल लीजिए 32,780 का घनमूल बताइए याद रहना चाहिए क्योंकि आपको घन याद होगा तो घनमूल भी याद होगा इसमें सबसे पहला सही जबाब आया है वो है राजेस काजले सालमा खान प्रतिक्छा तिवारी आसुतोस अगले का सही आंसार है गोबिन सिंका गुफ्रान खान और आसुतोस राठोर बेरे गुड अगले का भी सही आंसार है 32 कोश्चन नमबार 29 डाल दीजिये आपे 29 यह बता यह 13,824 13,824 का घनमूल बता वई 27,23,24 यह वंतिस कितना आएगा देखो अगर बीच में मैं ब्रेक करके जाता हूं तो अधिकांस बचवा भाग जाता है है ना अधिकांस बचवा जाता फिर नहीं आता है आर्तिक उप्ता 10 बजे वाली क्लास यह चल रही है जो बेसिक चल रही है अभी परजन टाइम में आज डियलड का क्लाफ नहीं है अगर आप चाहें तो जाके इंड्रोल कर लीजिए और नहीं तो इंतजार करिए चलाएंगे डियलड वाले में मज़ा नहीं आती आप लोग साथ क्लास को लाइक से यह नहीं करते हो दिवाली बाद चलाएंगे दिवाली बाद चलाएंगे 14 पंदर तारीक से चाहें पांचे लोग देखो के चलाएंगे इसका सही आंसर आएगा 24 क्या आएगा इसका सही आंसर 24 और ऐसे ऐसे हैं बहुत सारे टोपिक हैं बहुत सारे चीजे हैं तो चलिए कुछ और प्रैक्टिस कर लेते हैं कुछ और प्रैक्टिस कर लें इसी में लगे हाथ चलो मुझे आप लोग खोज के बताओ इमानदारी के साथ खोजें और बताएं आईए यह बताए इसमें देख के बताओ और देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है फटा पड़ बताओ 43 का घंग 43 का घंग बताओ देखके नकल करके बताओ 43 का घंग बताओ बताओ सब लिखा है इसमें 50 तक देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है जो जल्दी बताते हैं स्टोना सुमित सिंग स्वेता तिरपाथी पुजा सुकला अर्जुन सिंग बहुत अच्छा बेरे गुड बहुत अच्छा बहुत अच्छा है 43 का हो जायाएगा मेरे यारों सेबंटी 9507 ये अच्छा नकल करने की अकल इसमें सबसे जादा जिसको है तो उनका नाम है गोबिन सिंग हमारा उद्देश इसको दिखाना और इसमें पूछना ये है कि आपको ये याद हो जाए बहले देखके ही याद हो जाए लेकिन ऐसे प्रेक्टिस होगा साथ-साथ में आपको याद हो जाए 28 का बताईए 38 का 38 का घं बताओ चलो 38 का बताओ दिखा के पूछना नहीं सही है ना कोई बात नहीं चलो नहीं पूछेंगे दिखा के रुको चली हटा देता हूं जाने दो आप सभी मुझे वनाइस का बताओ चलो वनाइस का वनाइस का बताईए वनाइस वनाइस का घं बताओ सभी को याद होना चाहिए मनीशा, गीता बर्मा, हीना खातून, आर्ति सिंग, पूझा यादो वनाइस का देखे काफी बच्चों ने बता लिए, काफी बच्चे गड़बड़ा आ गए आपको याद रहना चाहिए, ऐसे दिरे-दिरे प्रेक्टिस करेंगे, दिरे-दिरे-दिरे-दिरे याद हो जाएगा, चलो 20 का जैसे हो जाता है आपका 8000, तो ऐसे 29 का हो जाता है, आनफट 17 का घं बताइए कितना 17 का घं बताइए, जल्दी-जल्दी कमेंट करिए न, पांच घंटा का एको लगाते हो भई बहुत अच्छा, 17 का 49 49 23 का बताओ, 23 का घं क्या होगा कितना बहुत अच्छे, लक्ष्मी देभी सबसे पहला जबाब है इनका सोबित कुमार का, बेरे गुड, दीपु कुमार ओम बिसकर्मा प्रीतम कुमार बहुत अच्छा बच्छा, बेरे गुड, चलिए ठीक है ठीक, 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 कमेंट सबका दिख रहा है बट कमेंट देखने के लिए मुझे आज जुकना पड़ता है यह प्रोब्लम है ठीक, 23 का हो जाएगा कितना 12 116 31st का घं कितना होगा 31st का घं कितना होगा कि सुर कुमार यादो पिंकी राओ कि वनत्तिस का कितना होगा टूंटीनाइन का कि बहुत अच्छा सबसे पहला जवाब निमाज कुमार पूजा सुगला परतिक्षा ठीक है बहुत अच्छे वनत्तिस हजार सम्थिंग कितना देखिये एक चीज मैं बताओं क्या आप कि दिन बताया था जुगार गुडा करने का इनका घंध निकालेंगे ऐसे पहले गुडा कर लीजीए बताया था ट्रिक की नहीं इनका गुडा कैसे करएंगे हमें टेबल नहीं आता है किनारे किनारे का गुड़ा करिए 999-81, 81 का 1 हाफिल आया कितना 8, 3 जा गुड़ा करिए 9-18, 9-18, 8-18-36, 36 में हाफिल जोड़ी 8, 36-44, 44-44, 44-44, का 4 हाफिल कितना आया, 4, किनारे का गुड़ा करिए 2-24, 4-8, अब 841 को 29 से गुड़ा कर लीजिए बहुत अच्छा 24390 कितना 24390 किसी को कोई परिशानी कोई दिक्कात नहीं ना यह प्रेक्टिस होगा एक परकार से ठीक है और यह सारे कोईश्चन हम बीच बीच में कुछ डिस्क्राइब करेंगे बाकी रेगुलर क्लास में आप आओगे तो वहां डिस्क्राइब होगा ठीक है जैसे मैंने कहा कि अंडरूट 3 यह लिखा है इन्टू अंडरूट 3 और इन्टू अंडरूट 3 यह किस परकार की संख्या है इसको तो छोड़ो लिखो इसका मान क्या होगा एनिवन जल्दी गेस करिए अगर आपको नहीं पता इसके बारे में की कैसे होगा क्या होगा तो आप नो लिख के कमेंट कर सकते हैं नो मिन्स मतला मुझे नहीं पता है पहला अप्शन दूसरा अप्शन तीसरका अप्शन दीवाला जीरो ट्राई एक बार ट्राई करिए चलिए सेकंड कोशन अगला ट्राई करिए मैं बताऊंगा भी तैंसल लेने की कोई बात नहीं चलो यह बताईए सबसे बड़ी पर्मिय संख्या सबसे बड़ी पर्मिय संख्या क्या आपने कभी देखा आएगा ही कहीं मिली थी कि नहीं मेला वला में बचार हो जार में सबसे बड़ी पर्मिय संख्या आईए पहला आपसन है सुन नहीं सबसे बड़ी पर्मिय संख्या है यह सो हजार मिंस एक लाख या अनंत यानि इन्फाइनाइट बहुत अच्छा बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं मुझे उमीद नहीं थी आज कितने बच्चे जुड़ेंगे मुझे लग रहा था कि सब घर भाग गए हैं लेकिन 6,990 बच्चे जुड़े हैं बहुत बहुत धन्यवाद सभी को प्रियंका प्रसांत और गौतम राजा हीना खातून रंजीत सुसील सभी का कमेंट आ रहा है आए यह यह तीन बार है जब इनका दो बार गुड़ा होगा तो यह तीन हो जाएगा ओनली थ्री एंड यह रूट से बाहर निकल जाएगा इनका कल्यान हो जाएगा जोड़ी ब फसार आएगा इसी में तो यह फाइनल में तीन गुड़ा यह आएगा यह यानि बी वाला फास्ट में कौन सा बी वाला सीकेंड कोश्चन का अंसार होगा डी वाला सीकेंड में डी कि बहुत अच्छा चल भाई आगे बढ़े आए आई यह जनाब आपी का इंतजार था जल्दी फटा फट का संख्या एक संख्या वन है यह क्या है अभाज संख्या है या भाज है कमेंट में फट से बता दो संख्या वन भाज है कि अब भाज है या सह अभाज है ऑफ 네 या फिर नान आप दी इन मैं से कोई नहीं कमें आप लिखेंगे तरीका यह है कि क्षिर में अगर भी है तो ध्री भी दी है तो ध्रीडी यह तरीका है कोई ये चीज नहीं लिखेगा भाज़े भाज़े अरे मिश्टर आप लाइक और शेयर करिए बोलिए ठीक है ये आप कमेंट में उत्तर मत दीजिए बैठके आपके लिए इतनी बड़ी अथार्टी नहीं है इसको करने का आप देखें आपके कमेंटा लग जा रहा है है कि आप ने खुदी पढ़ रहे हैं लाइक शेयर करवाई आप चलिए आगे बढ़े है ने आतिवारी जी आपका कमेंट आरहा है समरीन सैफी आपका कमेंट आ रहा है सुसील जी आपका भी कमेंट आ रहा है शंक्या वन जो है भाईया यह बिरादरी से बाहर है जैसे इंसानों में एक male female होते हैं ना एक और होते हैं सुने हो वैसे मालो लेकिन मैं इसकी बेजिती नहीं कर रहा है ती बड़ी यह मतलब ना तो भाज्य है ना भाज्य क्यों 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 यह भाज्य और भाज्य में से किसी के नियम का पालत नहीं करता है भूलःत टो यह वह ईए ना तो भाज्य है सहा भाज्य कि ठीक है कि मनिश साहु समझ में आ रहा कुछ अस्वनी आप सभी क्लास को लाइक नहीं किया दिकतर बच्चे नहीं किये निवेदन है फटा फट लाइक करें और अगले सवाल की तरफ मुझ फैला के देखते रहें मिन्स आगे बढ़ें चल बाई जल्दी से फोर नंबर अपकी मुटका लिखेंगे थोड़ा सा यह बता यह बहुत ही चोटी चोटी सी संख्या है प्यारी प्यारी सी ननी ननी सी संख्या जीरो पर्मिये है क्या पर्मिये मदलब आ पर्मिये संख्या और थी मतलब नन ऑप्दीज इन में से कोई नहीं हमें नहीं पता है चल बाई प्रिंसी यादो जी बहुत बहुत अच्छी बात है कि आप आ गए और पढ़ रहे हैं ठीक है बढ़िया है और अगला कि कुछ ऐसे बत्चे हैं जो लगतार कमेंट कर रहे हैं और कुछ ऐसे हैं जो सर्मार है अभी थोड़ा थोड़ा अगला नेक्स कुछिशन किस टॉपिक कले टॉपिक बताओगे आप लोग चली यह कुछिशन नंबर फाइफ ठीक है तो फोर नंबर में 01 पर मिये संख्या है सुन नहीं जार रेफरनल नंबर ए है फोर में ए सही है यह बताइए कि जीरो पॉइंट जीरो जीरो फाइफ अगर इसका गुड़ा हो जाके फे पता है तो का पचीस फे देखे मान किता आए बढ़िया बतावा हो सबही चला अए उल्टा होईगा फाइब में जबाब दीजिए ए बी सी डी बहुत अच्छे बच्चे जिनको भी गड़ित सीखना है कोई क्लास को छोड़ के नहीं जाएगा क्लास को पूरा इंड तक देखेंगे और अगर आप इंड तक देखेंगे तो गड़ित सीखाने की हमारी पूरी फुल गारंटी होती है कि आपको हम मैथ में माश्टर बना देंगे यानि हम आपको सिखाते हैं सुनने से बिल्कुल सुनना से सिखाते हैं एकदम जीरो से सिखाते हैं ये क्लाफ नंबर 11-12 जो भी होगी आज प्रेक्टिस सेट है अगर इसका सारा पार्ट आप देखेंगे इस बैच का तो आपको बहुत कुछ मिलेगा बहुत कुछ इसका जवाब दीजिए फिर हम लोग आगे बढ़ें चल रही आगे बढ़ें लिखिये अगला दी एलड की परिच्छा में पूछा गया सवाल है उसे जिनको बेसिक सीखना उनके लिए तो बहुत बढ़िया है शे नंबर होईगा साथ नंबर लिखिये निम्न में प्राकरतिक संख्या है प्राकरतिक means natural number निम्न में प्राकरतिक संख्या है कौन सी है भाईया पहला है 3 वटा 5 दुछरका है अंडर रूट 3 तिसरका है 9 और 1 वटा 4 सेबन A, सेबन B या सेबन C क्या सही होगा जल्दी करें फटा फट जल्दबाजी नहीं अस्वनी तोमेस भरद्वाज पर्तिक्षा तिवारी रंजु पटेल गीता कुमारी प्रतिमा गौतम मुहम्मत सबके कमेंट्स आ रहें चलो भई देखो जिनके सिकेंड नाम है हम किसी किसी का एक नाम बोलते हैं तो नाराज नहुआ करें नेचुरल नंबर इसमें है तो सबसे पहला जबाब अगर सेबन में कोई दिया है तो ऐसी महान आत्माओं में सबसे बड़ी आत्मा का नाम है गोब आईए इसमें जो नेचुरल नंबर है वो है कौन सा नाइन सी वाला साहिए कौन सा है सी वाला साहिए प्रकृतिक संख्या वहां से लेके अनंतक होती है न कुश्चन नंबर आठ आठ नंबर में ये बताओ कि सबसे छोटी प्रकृतिक संख्या कौन सी है सबसे छोटी प्रक प्रकृतिक संख्या सबसे छोटी प्रकृतिक संख्या चल भाई जल्दी से इसमाले नेचुरल नंबर इसमाले प्रकृतिक संख्या बाई जल्दीक संख्या बाई आए हुआ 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 है अब पटाके फोट रहे खोपड़ी पयार मेरा तो दिमागे काम करना बंद कर देता है है बहुत अच्छा बेरे गुड अगे नाइन नंबर संख्या सोला के अपवर्तक है बहुत अच्छा अच्छा बेरे गुड बेरे गुड बेरे गुड इसका सही जबाब है सबसे चोटी नेचुरल नंबर वान है झाल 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 नाइन नंबर में जबाब दीजिए प्रियंका भरतवाज आंसर तो बताई रहा हूं में थोड़ा सबर रखिए रूची मौर्या बहुत अच्छा प्रिंसी आदो संकज कुमार भाई पंकज सुना था रंकज सुना था संकज भी सुन लिया जन संक्या इतनी वड़ रही है कि नाम लोग तोड मरोड के रख रहे हैं संक्या सोला के अपवर्तक अपवर्तक को इंग्लिस में फैक्टर बोलते हैं और इसको आप विभाजक भी कह सकते हैं ठीक है तो अगर हम सही जबाब की बात करें नाइन नंबर सवाल का तो सबसे पहले जिन्होंने दिया है उनका नाम में जरूर बोलूंगा अपवर्तक को फैक्टर बोलते हैं फैक्टर गुड़नखंड भी बोलते हैं क्या हाँ गुड़नखंड भी बोलते हैं सबसे पहला जबाब दिया सीला कुस्वाहने और सुसील कुमार यादो दूसरे नंबर पर हैं बाकी उसके पीछे सब लोग लगे हुए हैं कोश्चन नंबर दस कोश्चन नंबर दस यह बताइए वन माइनस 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 काय के लिखे लिखो 8X2 को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए चलो भई बताओ इमें का जोड़ा जाए पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए पहला है इसमें यक्ष जोड़ दो भाईया दुफरका है आठ जोड़ दो तीफरका है सुनना जोड़ दो अच्वता है नहीं दिल मानता है तो 16X का स्कॉयर जोड़ दो जबाब दीजिए जिनको ना आ रहा है वो कमेंट में नो लिखेंगे हम जान जाएंगे कि आपको नहीं आ रहा है इसमें कोई गोर बेच्जती नहीं है कि हार नहीं माननी चाहिए कोशिस करते रहना चाहिए आप लोग क्लास को लाइक सेर करें देखिए यह दिवाली और धन्तेरस की वज़ा से बच्चे कम है इसके डबल बच्चे होने चाहिए डेली मैंने बताया कि इसका रिकॉड़ेट वीडियो बाद में नहीं मिलेगा कत्ता ही नहीं मिलेगा बाद में जो लोग दिवाली मना रहे हैं मनाने दो धन्तेरस है आज अभी दिवाली थोड़ी है और वो भी जो है अभी दो दिन बचा है यह थोड़े कि हम तेवार के दू दिन पहले बंद कर देंगे तेवार के तिन दिन बाद तक बंद किये रहेंगे नहीं संन हम नहीं आ shipped कि वह अच्छा इसमें कुछ नहीं जोड़ना है इसमें कुछ नहीं जोड़ना है कि जोड़ना है ऑगया पूर्ड वर्ग बनाना है पूर्ड वर्ग करें है इनल्या जब मुसीबत हैं हम तो पूर्डगन समझ रहे तो देखे यक्स तो नहीं बढ़ाना है यक्स तो ठीक है ठाक है अवस्था में पूर्वर्ग है ये नाइन मतलब मिन से इसको बनना चाहिए ना तो नाइन कैसे बने गई है नाइन क्या जोड़ेंगे देखे सबसे पहले इनकी कहानी समझेए आंसर इसमें भले कोई ना सही हो देखो जो पूर्वर्ग संख्या है होती है साथी मेरे उनका मतलब पहले समझो ऐसा कुछ होता है ये रुख जा देखो जैसे संख्या चार है ये पूर्वर्ग संख्या है इसका मतलब क्या है कि इसको हम किसी संख्या के ऐसे स्क्वाइर को रूब में लिख सकते हैं जो का स्क्वाइर लेकिन आठ ऐसा नहीं होता है और अगर हम तीन का स्क्वाइर बात करें तो नव होता है तो जो आठ है चार और नव के बीच में है तो कैसे बनेगा मतलब जोडने की बात हो रही है तो या तो इसको माइनस में कुछ जोड करके चार बना दो या तो पलस में कुछ जोड करके 9 बना दो ठीक है तो इसमें फिलाल आपसन तो कोई नहीं सही है लेकिन हमें लाना क्या है दो रस्ता है एक तो आगे बढ़ जाओ तो इसको 9x square बना दो एक आप इसको पीछे ले की चले जाओ और 4x का square बना दो तो आगे बढ़ना जिंदगी में सीखा है मैंने इसलिए जो digital board है न यह जमीन से 4 फुट उपर लगा है एक तक था मैंने बनोया बाद में पहले इसको प आई है ठीक है तो हम क्या ले आएंगे 9x का square हम इसमें जोड़ देंगे 1x का square यानि यह हो जाएगा 9x का square फाइनली अगर हम बात करें तो इसमें 1x का square जोड़ना चाहिए क्या 1x का square यहाँ पर अकर यह ऐसे होता तो 10 का a सही था आठ एड करके 16 कर सकते हैं जो लोग कह रहे हैं वो थोड़ा अफ़ा दिमाख लगा इसमें आठ नहीं जुड़ेगा अंकेले यह आठ नहीं जुड़ेगा यह वैसा घर है जहां पर सिर्फ फैमिली वाले रहते हैं बैचरार अलाओ नहीं है तो डबल डबल जोड़ाएंगे वह जुड़ेंगे यानि आप ऐसे समझो यहाँ पर थोड़ा सा आठ यक्स का स्कॉयर इसमें हम ऐसे आठ नहीं जुड़ सकते जुड़ेगा ही नहीं है अगर दूसरी बात यह अगर हम नो पहले पा जा रहे हैं तो हम 16 तक कह जाएंगे हाँ आप ऐसा कर सकते थे आठ यक्स का स्कॉयर जूड़ सकते थे यह पॉसिबल है ऐसा आप कर सकते थे लेकिन जब हमें इसमें यक्स का स्कॉयर जूड़ने स्काम चल जा रहा तो हम आठ एक्स्ट्र का है जूड़ेंगे ठीक है आपका भी आंसर था ही ऐसा हो सकता है अगर आप्शन में होता तो कुश्चन नंबर कौन सा होगा नाइन इलेवन चलो बैया यह बताएए कि किसी तिर्मूज के छेत्रफल का सुत्र क्या होता है किसी तिर्मूज के छेत्रफल का सुत्र क्या होता है कि इसको आप उचाही कर लिजिए अच्छा लगेगा उचाही इन्स हाइट कि उचाही कि विशाल गोविन सिंग प्रियांका कुमारी किसी को कोई डाउट नहीं न बहुत अच्छा चलिए ठीक है किसी तिर्मूज के छेत्रफल का सुत्र जो होता है वो होता है वन अपान टू आधार इन्टू हाइट अप्सन नमबर ए इलेबन में कौन सा ए नमबर टूएल नमबर में आगे बढ़िए और टॉपिक मुझे कुछ डिफाइड नहीं पूछना कहां कहां से क्योंकि बहुत लंबा कहां नहीं है कोईशन अगर आगे होता तो बढ़िये रहता यह बताईए कि सबसे बड़ा अधी कौन कितने अंसका होता है सबसे बड़ा अधी कौन कितने अंसका होता है इसको इंगलेस में आप टूश एंगल बोलते हैं सबसे बड़ा अधी कौन जल्दी करें सभी जल्दबाजी नहीं फटा फट चल भाई टोयल नंबर में जवाब अगर चले आगे बड़ियां ठीक है चलो तो सबसे बड़ा जो अधी कौन है साथियों वह होता है क्या वन सेबन नाइन जो डोक डी बता रहें उनी का सही है एकसव असी वालों का मैं भरम दूर कर दूं भाई यह कहां से पढ़े हो एकसव असी जो है अधी कौन नहीं है 180 से छोटा होता अधिक कोण ठीक है बहुत से बच्चे 180 बता रहे 180 जो है वो अधिक कोण नहीं है उससे छोटा होता है उससे नीचे होते हैं अधिक कोण उससे बड़े नहीं होते है ठीक है देखो ये चीज होता है अधिक कोण का बताई देता हूं मैं अधिकोंड समकोंड के बाद शुरू होता जहां तक मुझे पता है 91 से लेके 179 तक यानि इसके बीच में जितने भी कोंड आते हैं 95 का हो गया 150 का हो गया 165 हो गया 170 हो गया 175 हो गया 155 हो गया सब अधिकोंड है लेकिन 180 के उपर अधिकोंड नहीं होता है 180 वाला रिजु कोंड होता है इस्ट्रेट अंगल कहते हैं इंगलिस में और उसके उपर बिरहत कोंड हो जाता है अधिकोंड नहीं होता है उसके उपर तेरा नंबर बताओ 168 हं स्कुए कोंड का नाम बताईए इसका नाम बताईए क्या होगा जल्दी करें और फटा फट सभी साथी सेशन को लाइक करें देखिए सिर्फ और सिर्फ 19 बचा है सतक लगाने में चलो फटा फट लाइक कर दो भई अधिक कोंड इंग्लिस में आप ट्यूस अंगल बोलते हैं क्या बोलते हैं अप ट्यूस अंगल कुश्चन नंबर 13 आज हम आपकी ना एक नए अपने साथी से मुलाकात करवाने वाले हैं देखना अभी अभी मेक अप कर रहें थोड़ा सा अभी दिखाता हूं आप सब लोग एक्साइटेड होंगे आखिर कौन है वह अगर वो सर्माज आएंगे तिहां आएंगे भी नहीं इसलिए आप लोग थोड़ा सा कुछ ज्यादा नहीं बोलना चलो भई अगला इसका मान क्या होगा दस बारा नव आठ एक्स बटा दो एक्स बटा तीन बराबर दस कितना आएगा दिव्यांसी बिलकुल सही है हीना खातू लक्षमी प्रियंका मौमध हसन बैकेंसी किस छेत्र में किस डिपार्टमेंट में नंबर पर संपर करिए प्रग्या पांडे फूल चंद्र अरे नहीं मेरे दोस्त है यार वो डीके सर है इतना भी बंजा चलता है थोड़ा बहुत आईए सर आईए एक बर्दसंदी जीन लोग को बहुत अच्छा इतका अंसर क्या होगा आप सभी समिकरन हल कर लेते हो ना देखो ऐसे करेंगे क्रास मल्टीपल तो यह हो जाएगा तीन यक्स प्लफ इधरे का गुड़ा करोगे दो यक्स आइफ इधरे का करोगे तो दो त्याई छे बराबर दफ तो तीन दो पांच यक् कोई रील नहीं है कि आईसे इसे खिसका दिया तो आईसे इसे हो गया बस खतम आईसे नहीं होता इसमें थार्टीन में भी वाला साही 14 नमबर आई कोईच्चन अगर हम पहले फिल लिखके रखे रहें तब तो अच्छा लगता है सुन्दर रहता है लेकिन अगर हम यहीं सामने लिखें ला करके तो थोड़ा सटाइम लग जाता है लेकिन हम कहीं से नकल उकल करने को पाई जाए न तो जल्दे लिख देते हैं दिमाग न लगाना पड़े कि अगर दस गुड़ा तीन अरे मैं मजाग मैं बोला सर आपके सर्मा कहें कहें इसे बोल दिया अब जितनी करवा दिया नहीं आएंग सामने हाँ तो इसका मन क्या होगा एनिमन थर्टी फाइफ थर्टी फेबन थर्टी एट और थर्टी नाइन चलिए जल्दी फास्ट कुछ लोग सोच रहे होंगे पता नहीं कहां जला ला लिक दे रहा है इसमें कितने नए बच्चे हैं जो पहली बार आज कलास में आये हैं इमांदारी से हाथ उठाईए बेसिक मेंद के बहुत से हमारे साथी हैं इच्चु का भरती फिल ये कलाफ चल रही है बाकी डियलेट वाली कलाफ नहीं चल रही है एक चीज और जान लो सभाई लोग ये कलास सिर्फ और सिर्फ आप यूटूब पे लाइव देख सकते हैं लाइव इंड होने के बाद इसके सारे वीडियो यूटूब पे नहीं मिलेंगे बीच बीच के कुछ पार्ट आपको मिल जाएंगे बस और ये बैच हम आपको पूरा फ्री पढ़ाएंगे जो बच्चे 5-500 रुपे या 1000 रुपे जमा करके भी लिए हैं न वो सारा चीज इसमें पढ़ाएंगे बस आपको डेली लाइव आना है लाइव नहीं आओगे इसके रिकॉर्डड वीडियो यूटूब पे नहीं मिलें एक चीज और जान लीजिए लेकिन उसके साथ में क्या कि अगर आप डेली आते हैं किसी कारण बस एमरजनसी में आपका क्लास छूड़ जाता है तो हमारे पास आउप्सन है आप अपना इमेल आईडी हमें वाटसाप पे भेजिए हम आपको क्लास का अक्सेस दे देंगे व ठीक है तो बिल्कुल सुरच्चित हैं आप यहां पर फिरी पढ़ सकते हैं महीने में पांच क्लास आप छोड़ सकते हैं उसको हम भेजेंगे आपको पांच पांच छूट रहेगी आपको उससे ज्यादा नहीं अगर आपने उससे ज्यादा गरबर किया तो खतम फिर नहीं मिलेगा इस बैच में होगी कम से कम 80-90 क्लास तो कितने कुश्चन हो गए थे अब तक एक नजर डालिए पीछे 14 नमबर इसका सही जवाब है 38 14 में C वाला सही है कितने लोग नहीं समझे थे 14 नमबर में कोनों बताया ही नहीं था सब सरमार रहे थे देखो मैं बताता हूँ तुमें ये माइनस है तो माइनस है फिर आइने दो 14 में से इसको घटा लो भाया माइनस का 13 आएगा धान ये 30 माइनस 5 तो होना चाहिए माइनस माइनस प्लस हो जाएगा प्लस प्लस जोड़ो 43 माइनस 5 का भाई लोग बुजान कि नहीं बुजान बुजाएगा न बुजाए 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 दिरे दिरे 15 नमबर कुश्चन पर आगे बढ़िए आईए 15 नमबर पर आगे बढ़िए नीचे स्क्रिन पर मुबाइल नमबर चल रहा है नीचे धीरे धीरे देखिए डोल रहा है जिनको कोई परकार की इंक्वारी है उस पर मैसेज करें या दिन में फोन कॉल करें कि रेक्टेंगल किसे कहते हैं जानते हैं आप रेक्टेंगल किसे कहते हैं बताईए निम्न में अभाज संख्या है बहुत बार पूछाओं ये सवाल हर बार तुम गड़ बढ़ा जाते हो बिल्कुल अलाइन वाली मुवबत की तरह फंस जाते हो देखो कैसे बताता हूं अभी बिस्तार से आओ अब आज ये संख्या कौन है 102 102 102 के बाद 17 90 और 87 और बी और डी दोनों आपसं सही बी और डी का मतलब 117 भी और 87 भी दोनो बताईए पंदरा बाले में जवाब दीजीए अब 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 भी साल या तो रूची मौर्या प्रग्या अब जल्दी करें पूल चंद्रा भाईया बताओ लखन करन कितना आई हो देखें मुझे पता था कि अकसर लोग धोखा खाएंगे अकसर यह वही लोग है जो प्यार मौबबत में धोखा खाते हैं जैसे देखें हमारे सार भी वैट है अरे हम कुद कड़े हैं हम भी खाएं उसमें कौन सी बड़ी बात है इन्सान धोका खाने से ही सीखता है बातों से ही नहीं समझ में आती यह जिंदगी कुछ हादसे भी जरूरी है जिनदगी जीने के लिए देखें धोका खाने का है मतलम मैं क्यूं बताया इसको मैं उससे compare क्यों कर रहा हूं आप लोगों के पहला पहला प्यार से पता है क्योंकि इसमें भी जब पहला पहला रहता है न तो जादा कुछ आदमी पूछता जानता नहीं है कि बाबो मेरा गुस्ता हो जाएगा जादा आकर मैं इसके कुछ खिलाप करूंगा तो या पहला पहला देखा और लगा कि वह क्या है अभाज है देखने पर जो चीज आपको महसूस होती वास्तों में सही होती नहीं है ऐसे मैंने इसलिए आपको उस प्यार से मतलब compare के उसमें क्या लोग देखबेद करते हैं देखने में अच्छा लगा वागी आप समझी सकते हो इतना बड़े हो कुछ नहीं कहना ज्यादा ठीक है तो देखने पर यह अभाज भाज पता नहीं चलती है उसको महसूस करना पड़ता है पहले इस्तेमाल करने फिर विश्वास करें आई इस्तेमाल करके दिखाते हैं कैसे देखो इधर साइड में इसको ज्यादा तर लोग इसका भाज बताते हैं क्योंकि देखने पर यह भाज लगती है लेकिन ऐसा है नहीं इसका फैक्टर करेंगे वन और फिर अगर आप इसे तीन से भाग करिए तो तीन से भी यह डिवाइड हो जाएगी भाग करके देखिए तीन से भाग करिए तीन दुना छे तीन नवा सत्ताइस वन अत्ति आएगा यानि यह वन अत्ति से भी डिवाइड है और फताफी तो खुद अपने से डिवाइड है ही तो इसके जब चार फैक्टर है तो यह अभाज तो है नहीं अभाज तो है नहीं यानि यह संख्या क्य संख्या है वन से बीवाइड है खुद से बीवाइड है बाकी दो जगा और भी दो संख्या फिर इवाइड है इस अब किसी बी एक फिरन रिलेशन में एक साधी में दो इंसान होतें दो कपल है ना अगर एक श्च्ट्रा हो गया तो वह अबयत माना जाता है तो ऐसे क्या याने राटधें नहीं समझ रही है दोने अपसौनों जो लोग इसको बता रहते ये भी गलत है तो पिर सही कौन सा है? इंगलीस में इनको प्राइम नंबर ऑंडर कमपोजिट नंबर बोलते हैं आपाज मुण्स स्ळए Unit बोलते हैं या प्राइम नंबर बोलते हैं ठीक है तो यह अबाज यह है क्या? किस से डिबाइड होगा? देखो दोखा क्या माहा दोखा हो गया इसमें एक ओठी अभाज नहीं है दो से तो डिवाइड है नहीं है तीन से चेक करो ऐसी संख्या तीन से भी भाजित होती है जिनके अंको का योगफल तीन से डिवाइड होता है इनके अंकों का योगफल करिए एक एक दो साथ नो मतलब ये भी तीन से डिबाइड है इसमें कोई भी अबाज नहीं थी देख लो चले थे ठेर सारी उमीद लेके न सब गड़बड हो गया न एक भी संख्या इसमें जो है अबाजे नहीं है सारी संख्याए भाजे है तो कौन-कौन सही अंसर दिया था देखिए पूजा सुकला कह रही कि मेरा अंसर सही दिया है मौंबध अफन भी बता रहे हैं एक सो सतरा है अब ठीक है ठीक है एक सो सतरा कनफ्यूजन इफिलिये करवा रहे थे आप लोगों को कि आप लोग थोड़ा तो समझो दूसरी बार दोखा हुआ ना दोखा बात आदा इस से एक चीज़ और अगर इंसान जिंदगी में एक बार दोखा खाता है न तो दोखा देने वाले की गलती है और अगर दुबारा फिर वहीं उसी चीज़ से उसी दसा में उसी कंडिशन में दोखा खाया तो फिर दोखा खाने वाले गलती है नालायक है मूरक अगर अब बिल्कुल सही है सर आईए आप आईए दर्फन दीजिए आईए आईए आप क्या पकड़ के ले क्या हूं गोदीम उठाके क्या गोदीम लेकर आओ क्या इनको में कप वक अप कर ली है रुको लेकर आता हूं लड़के बहुत मॉटिवेट होंगे उसाहित होंगे देखिए अभी क्या चीज निकाल के दिखाते हैं सर आईए जल्दी अभी नहीं आ रहे हैं अभी देखिया आते हैं चलो अगला एक आथ कुश्चन और बताते हैं तब तक आईए आप यहां खड़े होई थोड़ा देखिए ऐसे जहां किये देखिए कैसे दिख रहे हैं आप आई हम तो मूँ भी नहीं दूले आप तो कम से कम चमकाएं थोड भाई पापान नाइन में कौन बड़ा है कौन बड़ा है इसको अगर हम पी से नाम दें इसको क्यूं से तो बताएए पी और क्यूं में कौन बड़ा है चलो भाई जल्दी करें बहुत जल्दी करें इसको तो एक नजर में इनको पकड़ लेके आता हूं धकेल के पीछे से तो आएंगे रूकिए तो यह हमारे दिने सर और यह बखवान से दुआ करिए कि दुबारा फिर नजरा यहां नहीं तो देखिए पता नहीं कहां जाने वाले आवाजारी यह बहुत अच्छा गड़ित पढ़ाते हैं आप इनको एक बार देखिए तो लेकिन इससे गड़ित नहीं पढ़वाएंगे यह कुछ एक्स्ट्रा सब इस देखिए अच्छी लग रहें मेख आ रहें मेरे जरी दिख रहें ना के आशर ते लगवाथे देखिए लगा पाते कि नहीं आप लोग से लगवाते रहते हैं मैं यह इसा है मिल्कुल भी इसका एंसर बताइए आप लोग इसका एंसर बताइए आप लोग एक कुश्चन आउट दे रहे हैं आपको किया क्या रही है इसके लिए आप सब्सक्राइए आपके पास इसके लिए आप सब्सक्राइए अच्छा कि आप कि आप लोग को बताते हैं कैसे लगाएंगे कैसे हो गई अच्छा यह वाला एक कुश्चन बेसिक जो होता है आप लोग को सर बताएंगे जो होता जिसे दोनों नंबर पर बाहर होता है तो सर यह से लेते इसमें एक अलग नंबर हुआ है जिसमें चार है जिस पर बार उसके उपर दिया नहीं गया है तो इसको आप ऐसे लगाएंगे इसको 432 पूरा लिखेंगे और माइनस में इस नंबर को करेंगे यहां पर डबल नाइन है डबल नाइन लेंगे एक चार है जिसके उपर बार नहीं है उसको जीरो ले लेंगे अब इसको साल्व कर लेंगे नहीं 32- chuck जाएगा कितना होगा रिश्वरी 12-4 जाएगा आट बच जाएगा अजी यह आपका अंसर होगा पुछ है ज्यादा थोडी ना है लगा तोडी है लग रहाए जादा बढ़ा है एक एक कुछिशन इस पर लगाई आप लोग लगा दीजिए उसके बाद सरा के पढ़ाएंगे आप लोग को कि यह को हो गया इसको आप लोग बता दीजिए कांपी में लगा के बैठी है ऐसे थोड़े ना बैठेंगे क्लास ले रहे हूंगे आप लोग कि मैथ पढ़ रहे हैं जी यह थोड़े ना पढ़ रहे हैं कि अब पढ़ लगाटी तो अब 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 कर देखने ने पूस्तर नहीं कि अब कर दो कि मेंद वे दीपक जी हैं अब अब सब बच्चियां है जोपिए इसको लगाई यह आप देखिए आईए सप्राइए तो देखिए भाई दिने सरका टाइम ओबर हो गया यह बहुत बड़ा-बड़ा कुश्चन लगवार हैं आप लोग नहीं लगा पार हमको भी नहीं आएगा तो यह सब सवाल हम लोग नहीं करते हैं ना चोटे बच्चे वाले कुश्चन पहली बात ओटल्थ में यह नहीं और बेशाया है कि में इसका कैसे करते हैं जानते हों नहीं बताया था ना इसको यक्स के बराबर मांते हैं जो कैसे निकालते हैं लड़कियों का नाम नहीं लेते हैं इफील ये नहीं बोल रहे थें कमेंट कह रहे हैं दीपक्ची हैं बाकी सब लड़किया हैं क्या नाम बोले इनको थोड़ी दिक्कत होती है तो देखे इसमें जो है जैसे यह question लगवाएं same to same यह भी है यहाँ पर देखे ध्यान दिजिए इससे compare करिए क्या है इससे अगर आप compare करिए तो दो संख्या पर बार लगा है एक संख्या पर नहीं लगा है तो टोटल संख्या मेंसे जिस पर बार नहीं लगा उसको खटा देते हैं और जितनी संख्या पर बार लगा उतनी बार नहीं बढ़ा देते हैं ठीक है और फिर जितनी संख्या पर बार नहीं लगा नीचे उतना 0 बढ़ा देते हैं चलि आगे बढ़े तो अब ये बताईए छोड़िए ये सब कुश्चन ये सब कुश्चन हम बताने लगेंगे तो आप लोग को मज़ा नहीं आएगा हम वो पढ़ाते हैं जो मज़ा आए आप लोगों को है ना मज़ा आनी चाहिए डियलेट वाले बच्चे हैं बेसिक में चीखने वाले हैं तो ये बताईए इनमें सजातिये कौन है सजातिये बंजक लाइक टर्म्स लाइक टर्म्स बताईए पहला ये वाला है 7y square x square or 3x square एक बाट 3xy square xy square minus 9y square x लाइक टम्स बताईए फटा फट सजाती ये बंजा कौन है इसमें question number यहाँ फटरा कुछ भी लिख लीजिए पता नहीं कितना नमबर डाल दिये थे पहले एक्स्ट्रा में 17 जान लीजिए चलो जल्दी करें फटा फट हुँ छोड़ी जन दीजिए चलिए बहुत अच्छा very good फूल चंद्र जी बहुत अच्छे पंकज कुमार प्रतिक्छा अंजली और अनुज अंजु सोभित नेहा प्रिया गीता रुची विकास सबके कमेंट आ रहे कमेंट करिए अच्छा अच्छा देखे शजाती यह पत्क्या होता साथियों सबसे पहले उनके जो चर पद होते है variable and power same होनी चाहिए बस बाकी माइनस प्लस हो गिंती कुछ भी हो उससे कौनो मतलब नहीं ठीक है तो जैसे देखो इसमें variable क्या है वाई variable को ही तो चर बोलते न इसमें एक्स इसमें एक्स variable ही same नहीं है जाती ही समान नहीं है पावर तो बाद में देखना इसको मैं समझाया नहीं था इसने आज कल देखे हमारे देश में ही पूरे चल रहा जाथी वाला महौल पुछ देसों में तो जन्गडना भी हो रही है नद तो कमसे काव इतना तो समझो है जहां पर एक सब्सक्राइब तो पहले बात उनकी जाती समान होनी चाहिए जैसे इसको फारिग्जामपल आदी तर साधी भी बावाले जोड़के दिखाता हूँ क्योंकि आफ लोग समझते जाता है तो आज कल जो मारे यह आंप अच्छार समान होना चाहिए फिर फॉनी चाहिए अगर दूसरा कंडिस उसमें बात करें तो यह रिक्सा चलाने वाले का घर में ऐसा रिस्ता कोई नी करेगा दूसरा अगर उदर कपक्ष कोई सब्सक्राइब ना तो पावर का मतलब घात भी सेम होनी चाहिए गात सेम है इसमें लेकिन चर सेम नहीं है तो यह है नहीं इसमें देखिए चर तो सेम है सब में यक्स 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 की पावर वन है इसमें भी यक्स की वन है इसमें भी यक्स की वन है सही है दो क्वाल्टी टेस्ट पास y की power 2 है इसमें भी 2 है इसमें भी 2 है भाई साहब पकड़ लो इनको हो गया answer b वाला अच्छा क्या c वाला भी सही है क्या आओ देखें इसमें z है इसमें और कहीं z नहीं है cancel चर सेम नहीं है इसे कोना मतलब है नहीं है तो ये होता सजाती है पर जिनको like terms बोलते है इसमें अधिकतर बच्चे भाग जाएं क्योंकि में मजा नहीं आएगी अब मजा वाला सवाल देखो मजा जिसमें आती है हमें पता है तुम्हें मजा किसमें आती है चलो बताए संख्या इतना रख लो का 25% बताए से मजा आएगी ये वनम मज़ेदार सवाल चलो बताओ कितना आएगा बताए फर जल्दी बताए कितना आएगा कितना आएगा 50 और 18 अड़फट हो सकता है क्या 85 हो सकता है क्या एठी लिख दो ना ना अब दी इजिन में से कोई नहीं बहुत जल्दी करें कोईशन नमर 18 में 18A 18B 18C इस तरीके के जबाब देंगे फटाफट फटाफट जल्दी जल्दी हसन सहाब DL8 की क्लासें अभी PBR Study आप में चल रही हैं यूटूब पर दिवाली तक कोई क्लास नहीं चलेगी DL8 वालों के लिए क्योंकि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करतें नहीं DL8 वाले तो यहां पर दर्द हो ता अंदर में तकलीफ होती है हाँ बेसिक मैट का चलता रहेगा हम कोशिस करेंगे बेसिक मैट के वीडियो रोज आएंगे दिवाली के दिन भी आएंगे देखिए त्योहार अपनी जगा है पंदरा मिनट एक घंटा पढ़ लो कि तो क्या जाता है अब उमर नहीं रही साहब दिवाली वाली मनाने की अच्छा आप सोचो खुद सब लोग जब छोटे थे कच्छा पांच छे में पढ़ते थे तीन चार में हमें जहाता कि आदा एक पड़ाका आता था वो उसको जहां ऐसे पत्थर रगण चिट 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 बोलता था उसको खरेंगे लिए अगर दो रुपे मिल जाते थे न आप पड़ाका फोड नहीं इतने बैस्त होंगे बिल्कुल नहीं पड़ाका खुद बन चुक है अब वो उमर जा चुकी है ना अब खुद 14 लोग फोड रहें तो मेरा मतलब यह कि वीडियो आते रहेंगे और आपको देखना भी है देखना भी है आपको वीडियो आते रह करेंगे 215 से क्या करेंगे गुडा करेंगे सव से भाग करेंगे तो 214 चो का सव 202 को भाग करेंगी 1990 को 4 यहार करेंगे तो 4 छंग 24 चार फते अट्थाइस भी तुजा सकता यार चार फते अट्थाइस दसमलों में आएगा सम्थिंग डी वाला सही होगा यार कौन सा डी वाला सही होगा ना बिल्कुल सही ठीक है डी वाला सही होगा यह जा रही ना पूरा-पूरा पूरा पूरा नहीं जा रहा है इसे देखो अब चार दूना आठ दसामलों बढ़ाओगे 72.5 आएगा ये वाला फाई है 72.5 आएगा यानि 72 आगे चलें देखे एक बार में एक लाइन में सुन लीजिए बहुत से बच्चे आपको पता है अगर दर्सक नहीं आते तो मज़ा नहीं आती मज़ा ना आने का पीछे और भी वजा है सीधा फिदा अगर कड़वे सब्द में सीधी लाइन बोलूं जो लोग जूट बोलते हैं उसको छुपा के हटा के तो पैफा नहीं मिलता है बिजली का बिल यहां रूम करेंट आपके लिए सहीओ करने वाले जो टीम है उनकी सेलरी और यह मैंने कम से कम साड़े साथ लाग का सेटप बनाया है ठीक है हमारे यहां कोई लोकल फरजी डिवाइफ नहीं लगे उस तरीके के मैंने कई प्रोड़क्ट आप आइपाइड स आप में चलाते हैं जैसे यह सब कंप्लीट होता हमारी कोशी से यूट्यूब पर फ्री चलाएंगे क्योंकि हमारे एक्टिव इस्टुडेंट नहीं है बहुत कम है लेकिन फिरी वाले बहुत कम है जो है वो सब पेड़ करके पढ़ने वाले तो चले आगे और अगर अपनी आप एक क्वाल्टी बनाके रखेंगे तो लोग कुछ भी कीमत चुगाने को तयार है आप सीखिए एपल से एपल आइफोन का भी देखें फिप्टीन आ गया डेर लाग दो दो लाग का भी लोग खरीद लेते हैं वहीं तुम्हें क्या लगता है कि यह जो समसंग और रियल लोग नहीं तो हैना अंतर तो बस इतनी सी बात है इफिलेट डियलेट बाल नहीं चल रहा है चलाएंगे कोशिस करेंगे टाइम निकाल रहे हैं लेकिन अभी नहीं चल रहा है तो वहीं चीज है आईए आगे बढ़ते हैं फिलाल आप लोग यह बताओ कि अनुपात समानुपात पढ़े हो कि नहीं अनुपात समानुपात पढ़े हो एक बहुत सी छोटा सा सवाल है अगर कहो तो लिख दूमें डियलेड में आया था यक्स धन दो बराबर एक कमान क्या आएगा एनिवन कोई कुछ कहना चाहता है तो बताओ क्या आएगा चलो तो चार्ज में लगा दीजिए लिजिए बताओ ये कि डियलेड वालों के लिए मैं अभी ये काम करता हूं जो मेरे पास रिकॉर्डड वीडियो है फाइल में उसको में लाइब कर देता हूं भी 24 इंटू से बन के लिए हमेशा के लिए तो तीन दिन के लिए जब तक दिवाली का चुट्ट्ट्य उट्ट्ट्य है कि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करना फटा-फट धेर थारी संख्या में देखिए मज़ा आएगा आए यह बताइए कि संख्या 25 यह 200 की कितना पर्फेंट है जो 25 है वो 200 की कितना पर्फेंट है पहला आठ पर्फेंट है पचास पर्फेंट है 40 पर्फेंट है या फिर ना नापदीज इसमें सही यह कुछ भी नहीं है जल्दी करें जल्दबाजी नहीं कुसम सोनकर बहुत अच्छे ठीक है जो भी टीलेड के छाथ हैं बारबार कमेंट कर रहे हैं इसक्रव क्या ही कहूं बात करते हैं फ़र बात करते हैं अभी सब्सक्राइब बात करना रुकना बस मैं दस-15 मिनिट बाद आप से बात करता पूरा सम्मान के साथ बताता हूं उनको चलो भाईया इनको हल करो कई से हो है संख्या 200 का जो है कितना परसंट 25 है जैसे कहें संख्या 200 का कितना परसंट 100 है तो 100 200 का आधा है यानी 50 परसंट है देखो फिर माना कि 200 का यक्स परसंट क्या है 25 है मान लो तो 200 गुड़ा यक्स परसंट हटाओगे 100 से भाग बराबर 25 साइधह है जीरो जिरो निपट गया क्या आया दों एकना सब्स्क्राइप्स कि प्रसंट रते फाड़े 12 की इधना सब्सक्राइबर अच्छा जिनको लग रहा है कि यह सही है कि गलत है इसको अंसर निकाल के तुम्हें दिखा देता हूं देखो आई यह अगर इस गलत है तो अंसर नहीं आएगा कि दो सव का साड़े बारा पर्फेंट निकालो पचीश आना चाहिए तो का मतलब गुड़ा साड़े बारा को ऐसे लिखेंगे हटाएंगे पर्फेंटे सव से भाग करेंगे कि दूज यूरो फे दूज यूरो निपड़ जाएगा दो से गुड़ा करोगे साड़े बारा को तो बारा दूना चौबिस यानी पत्चीश आना सही कोना दिक्कत नहीं किसी को कोई दिक्कत एनी डाउट एनी परिशानी नहीं न एक गंटा से जादा बड़ी कलाफ चलाने का मुझे ने लगता कोई मतलब है क्योंकि बाद में तो कोई देखता है नहीं अच्छा एक बात बताओ हर दिन मैं बताता हूं आप ही आज बता दो यह बता भया कि 98 का स्कॉयर क्या होगा बहुत जल्दी से बताईए 5 सिकन में कितना होगा बताईए कि बाहत्तर बाहत्तर कितना होगा जानते हूं कि 144 और आठाई 64 का चार 144 जे एक सो पचास हाफिल पंदरा डोनवाई क्यासी इक्याफितास इक्यानवे इक्यानवे चार कितना 95 किता आएगा क्या रायद में भी इतना आएगा आएगा आजए देखते हैं इसको एक ट्रिक से बताएं क्या ट्रिक है हम आपको दो अंकों की संख्याओं का आपस में गुढा करने की ट्रिक बता चुके हैं देखिए प्रेक्टिस होने के बाद आगे बढ़ करते हैं साथी मेरे इन संख्याओं का अंति मंति मंक का गुड़ा करते हैं तो आठ ठाई 64 का 4 हां फिलाया कितना छे अब इनका क्रास मल्टीपल करते हैं आठ नुवा बहात्तर और इधर आठ नुवा एक्यासी में पंद्रा जोड़ो पांच एक छे आठ एक नौच चानबे तो यार थोड़ा सा मिश्टेक हुआ था इसमें हासिल में देखें इंट्रेस्ट ना दिरे दिरे गंटे के बाद लोगों का मोजाता ठक जाते हैं तो गडित है एक गंटे ज्यादा नहीं पर एक समझ में आई कि नहीं एक बार हां बोल दें क्या करना है समझ लिजिए पहले आपको लाश्ट लाश्ट की संख्या का गुड़ा करना है पिर जो हासिल आयगा वह ऐसे उसको समझ लेना है यानि अंतिमंग के हां लिख देना है फिर हाशिल जो आएगा लिख देंगे ज असान होता है यह बहुत बड़ी बात नहीं है लक्षमि देवी आया समझ में सभी को समझ में आया तो दस बजे यूटब पर खोजते हैं हमें तो चलो कुछ देर और कलाफ चला लेते हैं नहीं तो डियलर वाले बच्चे आते हैं खोजते हैं तो कहेंगे आज काहे को नहीं चल रहा है चल भाईया कुश्चन नमबर मान लीजिए 20 मने लिख दिया लिखिए संख्या पंदरा का अपवर्त है मिन्स मल्टीपल है मल्टीपल पहिला तीन है दूसरा पंदरा है तिसरा पांच है या जीरो है जीरो मत लिखो यहां नहीं सही है चलो आंसर आप देंगे 20A 20B या 20C आफे कमेंट करेंगे संतोस मेंजर लिखिए क्या डाउट है अंजली राव PBR स्टडी एप के अंदर मिलेगा डीलेड का आल समस्टर PBR स्टडी एप में चलेगा यूटूबर के लिए बेट करिए दिवाली बाद 15 नवंबर के बाद जिनको जल्दी है वो एप में इंडॉल करें अपवर्त में सोता मल्टीपल किसी भी संख्या का मल्टीपल यानि अपवर्त कभी भी उससे छोटा नहीं हो सकता है अगर यह चीज आपको याद है तो आप इन तीनों आप्षन को एक के कुलाडिस काट सकते वह इस से भी वाला साही है भी वाला साही है भी भी मतलिखो कोई आज जो टॉपिक कबर होगा उसका नाम होगा फ्रेक्षन यानि भिन पिछली कलास में आपने घनमूल और घन पढ़ा था तबको पता है आज जो टॉपिक होगा वो होगा फ्रेक्षन यानि भिन इसके जो पार्ट्स होंगे वो क्या-क्या होंगे पहला परिभासा यानि डेफिनिशन परकार परकारों के बारे में नहीं ये बारे में आलकल पढ़ेंगे ठीक है आज पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ परिभासा और भिन का जोड़ना घटाना ठीक है ये सही रहेगा पहला आई स्टब में परिभासा और फ्रेक्षन का एडिशन और सब्स्ट्रेक्षन आप लोग मुझे ये बताओ इसके पहले पढ़ाया हूँ संख्या 93 ये अभाज ये संख्या है या भाज ये संख्या है एक बात मैं पहले क्लियर कर दूँ कि ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको गड़ित नहीं आती है और जो गड़ित सीखना चाहते हैं वास्तों में जिनको न बतलब कुछ करना है लाइफ में अलग कुछ करना है क्योंकि मैथ से एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पढ़ करके आप काफी कुछ कर सकते हैं और अगर मैथ नहीं आती तो बड़ी गोर बेज़्यती होती जिन्दगी में भले इस मायंगाई में आपको लासुन प्याद धनिया क्यों न खरीदना हो कुछ न करना हो तब भी टेकनिकल बीडियो यह इनका नाम है इनका कमेंट आ रहा है मुहमद हसन विकास यादो संकज कुमार सुप्रिया त्रिपाठी सल्वान खान सूरज सिंग दीपक कॉमल त्रिपाठी अर्बिंद यादो सूरज बैवह अन्य सभी बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं चलो भया मैंने एक सवाल पूछा उस पर बहुत से बच्चों ने जवाब दिया बहुत से बच्चे ने जवाब देना अच्छा नहीं समझा बहुत बढ़ी है सबसे पहले हम बात करते हैं भिन यानि फ्रेक्षन यह होती क्या है क्या आप जानते हैं जानते हैं परिभासा कहीं लिखने के लिए नहीं आता है लेकिन आपको पता होना चाहिए वो किसी संख्या या वश्टु के किसी एक निश्चित भाग को दर्फाती है लिए इक फिगर बनना चाहिए आपके दिमाग में चित्र बनना चाहिए तब ही आपको चीज Св CAPka कर सकते हैं जब तक को कोई चित्र लाइक के दिमाग में नहीं कर सकते हो गेम खिल सकते हो ताड़ जड़ा सकते हो कल्कूलेटर कर सकते हो मतलό है कि वह सकते हैं जैसे मिलेता हुए यह मान लीजिए ये गोला में क्या होता है अमरूद मान लो इसे चलो कुछ भी खाने पीने की चीज मान लो जो गोली गोली होती ऐसी अब तुम सब बड़ा समझदार हो जान जाओगे ठीक है अब इसको हमें क्या करना है अरे इसको भरना है यार color तो इसका हो जा रहा है एक मिनट तो अगर इसके हमें part करने है ठीक है? इसके हमें parts करने है जैसे देखिए समझना है यहाँ पर थोड़ा सा एक मिनट अगर यह colorful हो जाता तो थोड़ा सा अच्छा लगता बट यह fill up नहीं हो रहा है रुकना थोड़ा सा यह fill तो यह मैंने इसको भर दिया माल लीजिए मैंने इस color से भर दिया आओ चलो यह क्या है? यह जो आपको दिख रहा बस वही है माल लीजिए कि हमने क्या किया? इसके तीन part कर दिये कितने part? तीन part समझना है यहाँ से कितने भाग होए? तीन भाग ठीक है? थोड़ा सा समझना है यहाँ पर जो मैं बताना चाहता हूँ मैं बताना चाहता हूँ आपको भिन क्या है what is fraction? भिन क्या है? वो सिखाना है देखो समझना है यहाँ आपर साथी मेरे यहाँ पे इसके कितने भाग हो गए तीन भाग अब एक भाग को मैं सफेद कलर में कलरफुल कर दे रहा हूँ इसको मान के चलो कि मैंने पूरा क्या कर दिया सफेद कर दिया अब भले बीच बीच में चितकबर बचा है टाइम ज़्यादा लगेगा रंगने में इसलिए मैंने रंग रहा हूँ एक भाग को मैंने इस कलर में कर दिया अब अगर मैं आपसे पूछू भिन्न के रूप में मैं आपको सिखा रहा हूँ कि फ्रेक्शन क्या है तो मुझे ये बताओ कि जो वाइट कलर का भाग है उसको भिन्न के रूप में कैसे दिखाएंगे ये गोला ही मान लो इसको अमरूद और आम मत मानो चलो हम आपको पढ़ा नहीं रहें सिखा रहें इसमें वक्त लगेगा ये साट वाली रील नहीं कैसे ऐसे कर लो आ जाएगा ऐसा नहीं सिखाता मैं टाइम देना पड़ेगा चलो देखो भिन्न क्या है एक बार सिख जाओके कभी नहीं भूलोगे गारंटी ये गोला है गोले को मैंने तीन पार्ट में बांट दिया इनके तीन अलग-अलग कलर हो गए एक आप पिंक मान सकते हो रेड मान सकते हो जो भी आपको दिख रहा हो एक वाइट एक ग्रीन या बैगनी क्या बोलोगे आसमानी जो भी ठीक तो अब अगर हम सफेद की बात करें कि सफेद भाग को आप भिन के रूप में कैसे दिखाओगे यह यहां पर एक भिन का काम लगेगा फ्रेक्शन का हमने कहा सफेद भाग सबसे पहले हम गिनेंगे इसके टोटल कितने भाग हैं टोटल कितने हिस्सेदार है गोला है गोला में जो कलर का बटवारा हुआ कितने हिस्सों मे कुकरने हुआ तो सबसे पहले हर्म में 3 लिखते हैं सबसे पहले नीचे हर्मज़ें लिखते हैं किसी किसान का खेत पहलिखेट होता है मायत वाले जेदें उनके तीन बेटे तीनों बेटों को क्या करना अलग अलग हिस्सा देना थ allora तो ये छोटका बिटवक कितना मिलेगा? एक बटा तीन. समझ गए? यहां से भिन्न की परिभासा क्या हुई? भिन्न की परिभासा ये हुई कि भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी वस्तु या संख्या के एक निश्चित भाग को दर्फाती है. यहनि हम कह सकते हैं कि इस गोले कि कोई गारंटी नहीं लेते हैं कि हम आपके बता रहे हम आपको केवल भिन्न क्या है वो सिखा रहे है तो हर जगा अलग-अलग मतलब है ठीक है? अच्छा तो यह इस वाले का यहां पर बहुत फीका दिख रहा है मुझे यह थोड़ा कलर गहरा दिख रहा है यहां पर हरा क्या होगा? इसका भी एक बटा तीन होगा भाई तीन हिस्से में यह भी बटा है तो एक हिस्सा और इसका भी एक बटा तीन होगा फिर क्या होगा? अगर यह सही बटवारा हुआ है तो तीनों को जोड़ेंगे तो वह न आना चाहिए अगर यह बटवारा सही हुआ है तो त बटा तीन को तीन बार जड़ा जोड़ के देखो भाई साहब चलो आओ तीन जगा बाटा गया था इनको जोड़ो सभी का हर बराबर है तो नीचे तीन रहेगा उपर के अंस में अंस सभी जुड़ जाएंगे थिरी अपान थिरी वन यानि वन आएगा हमने क्या किया एक ही गोले का बटवारा किया था ना सही है ना कोई दिक्कत नहीं नहीं ठीक है बहुत अच्छा आगे बढ़ें चलिए यहां पर यह बिल्कुल मत तर्क लगाना कि यह भाया यह तो बड़ा थात एक बटा तीन कैसे सब बराबर बराबर कैसे कर दी है ना हम आपको क्यों तरीका सिखा रहें कि भिन क्या है बाकि इसको बराबर बराबर में भी कर सकते थे गोले को तीन पा कि ठीक है देव गौतम यहां पर हम आपका तर्क नहीं लगा रहें जो आप लगा रहें ठीक है चलो आईए अब हम क्या करेंगे संख्या पर थोड़ा सा आपको दर्फा के दिखाते हैं जैसे संख्या साथ का एक बटा तीन बताइए कितना होगा साथ का एक बटा तीन क्या होगा जानते हो आईए साथ गुड़ा एक बटा तीन तीन से इसको डिबाइट करेंगे आएगा बीस यानि फाइनल कितना है टॉन्टी साथ का वन अपांथरी क्या आया टॉन्टी यानि अगर साथ रुपए को तीन लोगों में बटावारा करना है तो टॉन्टी टॉन्टी रुपए आएगा यहाँ पर ये भिन क्या दिखा रही है यहाँ पर ये भिन किसी संख्या के किसी एक निश्चित भाग को दर्फा रही है समझ मैं है यानि भिन एक ऐसी संख्या है जो किसी संख्या या किसी वस्तु के किसी एक निश्चित भाग को परदर्शित करती है या दिखाती है जहां तक मुझे पता यही होता है तो अगर हम इसको ना करते इतनी कहानी तब भी समझने वाले समझ सकते थे कि 60 का एक बटा 30 होगा है न जैसे अगर मैं बोलू एक दूसरा समझना अगर मैंने बोला कि संख्या 100 का एक बटा 4 अब बताओ किसको किसको दिख गया क्या होगा किसको किसको दिखा की क्या होगा ये बहुत से बच्चे अभी दिवाली मना रहे है और ये लोग जो है वो नहीं कर रहे हैं क्लास में नहीं आए हैं उनको पता भी नहीं बहुत से बच्चों को कि आज कलाफ चलेगी है ना कोई बात नहीं है रिवीजन कर लेंगे ये वीडियो यूटूब पर हम छोड़ देंगे बाद में देख लिजिएगा आप लोग वैसे रेगूलर में तो ये वीडियो यूटूब पर आता नहीं है रूबी यादो समझ में आ रहे है सौरव कमलेश परजापती फोजी समको आ रहे है रिंकी रिया नहातिवारी सभी को समझ में आ रहे है चलो भाया सभी को दिख गया होगा क्या होगा सौ का एक बटा चार मतलब ऐसे होता है इसको डिबाइट करोगे 25 आएगा फाइनल में 25 कितना 25 सब्सक्राइब करें आपकी जिम्मेदारी है आपकी रिस्पांस बिल्टी है और इसे ध्यान में रखें यह जो यहां पर दिख रहा है बहुत गवर से देखें इसको यूटूब पर बिल्कुल फ्री पढ़ाएंगे वह क्लास जिसको बच्चे पांच पांसो हजार हजार र यह बताइए कि सभी कल की क्लास में आये थे मतलब पिछली क्लास में कितने बच्चे एक पिछली क्लास देखे थे लाइब नमबर बारा अगर आपने देखा था तो आप फटा फट कमेंट में वाई लिखेंगे और नहीं देखा था तो यहन लिखेंगे इमानदारी के साथ क्या इसके पीछे की कलास देखे थे नहीं देखे थे तो उस कलास का इससे कोई सम्मन्द नहीं है फिलहाल के लिए लेकिन कमेंट जरूर करेंगे अपनी उपस्थिती के लिए चल भया भिन का जोड़ अपकरना सीखेंगे क्योंकि हम आपको वह में पॉइंट सिखा चुके हैं जो परिभासा वाली बात थी ठीक है बहुत अच्छा वह वीडियो यूटूब पर पढ़ा जाके देख लिजिएगा ठीक है नहीं देखा था देख लेना जरूर से जरूर भयाओ हम ये क्लास उनके लिए चलाते हैं जिनको गड़ित नहीं आती है और वो सीखना भी चाहते हैं दोनों कंडिसन है ना अना अलग बात है तुम सीखना ना चाहते हो अलग बात है तो जो बिल्कुल दिल से सीखना चाहते हैं जिनको वास्तों में तकलीफ है इससे उनके लिए होती है और वो कलास को पूरा देखते हैं छोड़ के नहीं जाते हैं जब हर बराबर हो साथियों यहाँ पर थोड़ा सा नजर दोड़ाना जैसे मैंने लिखा सेवना पांथरी तो जो संख्या उपर होती है प्यारे इसको बोलते हैं अंस निचवा वाली को बोलते हैं हर फेट जोतने वाला हर नहीं नुमरेटर बोलते हैं इसको डेनुमिनेटर बोलते हैं स्पेलिंग सही है न सर्च कर लेना गूगल गूगल में देख लेना इस पेलिंग बढ़ोगी तो हां ठीक है चलो फटा फट और मुझे यह बताओ सभी को समझ में आ रहा न यह आया सुरज परजापती इमोजी भेजोगे तो बलाक हो जाओगे गड़ियाल वाला मुझ बनाने से कुछ नहीं होगा अना दुबार तुमरा नाम बोलूँगा नंबर नीचे दिया गया उस पर संपर करिया आपकी समझसक समझदान किया जाएगा आपको कि हम पढ़ाना से जब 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 करें तो बहीं जब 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 नहीं होने वाला यहां पर चलो पढ़ाई बिद्यान दो चलो आगे बढ़ें समझ गए तो यह अंस और हर समझ गए ना जब हर बराबर हो तो कैसे जोड़ते हैं जड़ा देखना जैसे थ्री अपान सेवन प्लस यह फाइब अपान सेवन इनको क्या करना हमें जोड़ना है बहुत प्यारती देखना है बहुत आराम से इनको जोड़ लेंगे कैसे देखो जब हर हर बराबर हैं तो हर को एक बड़ी लाइन कीच कैसे लिख देते हैं अंस में देखिए थ्री है फिर फाइफ है तो थ्री लिख देएंगे बीच में प्लस का साइन था प्लस अंड फाइफ बस इतना करना है बढ़िया इनको थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं क्योंकि हमें दिखाना एक के लाइन में है तो हम five और three eight करेंगे eight हो जाएगा seven अभी इनको ऐसे छोड़ देंगे यह चाहे उचीत भिन्य में आ रहे हैं उचीत भिन्य में जैसे हैं जो है इनको ऐसे छोड़ देंगे अभी इसके आगे हम चर्चा नहीं कर रहे हैं ठीक है आया समझ में किसी को कोई दिक्कात नहीं ना चलिए ठीक है बणिया है गुड बेरी गुड चल भई आगला इसको फास्ट कुईश्चन मानते हैं इसको सीकेंड कुईश्चन पांच बटा नौ धन एक बटा नौ अभी हम जो भी इनका अंसर आएगा उनको बिल्कुल आगे हल नहीं करेंगे उसी छोड़ दे रहे हैं वो भले आगे हल हो सकते हैं बट नहीं क्योंकि अभी हम आपको किंती में काम आओगे वाकि कोई काम कर नहीं हो ऐसी बात नहीं है कि बहुत से लोग बोलते हैं आप देखते होगे जो पढ़ाते हैं हर जो था उसको मैंने नीचे लिख दिया अब आंस में पहला ले लिया फ्रेक्शन का फिर प्लस का बीच में साइन दूसरे का पांच में जुड़ेगा छे और नो बस यह हो गया अंसर यह आगे अभी हल हो सकता है बट इसको इसको कुछ नहीं करेंगे ठीक है तो उमीद है कि आप सीख गए जब हर बराबर हो तो उनको कैसे जोड़ते हैं यह आप सीख गए अब मुझे यह बताओ थोड़ा बड़ा स कर लो भाई इसको हल करके आप मुझे कमेंट में बताओ कितना आएगा अमन केसरवानी गरिमा सिंग कोमल तिरपाठी आजय सिंग सुझल परजापती अर्चिन जादो सोनम दूबे महबूबी बेगम जितने भी कंडिडेट जुड़े हैं सेसन को लाइक सेर जरूर करें और क्लास को छोड़के नहीं जाना है यह भी आपकी जिम्मेदारी है बहुत अच्छा आगे अब नेक्स्ट लेबल में चलते हैं बी नमबर जब हर असमान हो पहले बता दू या तीन पद वाला तीन पद या पाँच पद सब ऐसे होता है चलो ठीक है छोड़ो जाने दू जब हर असमान हो हर को इंगलिस में बोलते हैं डेनोमिनेटर जैसे थिरी अपान फाइव प्लफ वन अपान फोर समझना इसको हल करने का दो तरीका है एक LCM मेथड होता है एक होता है cross multiple method LCM मेथड सभी में यूज किया जा सकता है cross multiple वाला अगर दो ही पद हैं तो जादा बेहतर होता है अगर तीन चार पद हैं तो गड़बड हो जाती है आओ आओ बच्चों तुम्हें दिखाएं जांके इंदुस्तान की इतना मोटा भी न दिखाएं पतरक कहीं के दिखा भई चलो पहले क्रास मल्टीपल मेथेड़ से हम सिखाएंगे फिर एल्सियम वाला एल्सियम मैं आरेड़ी सिखा चुका हूं आप लोग को यह तिर्षा गुड़ा ऐसे करेंगे बाबू ऐसे ओके इनका एमे करवा आज बेका दुनों कहीं क्या घाई जाया ना देखा एमा के लिए बस होई का तीन इस्टेप करना है तो पहला इस्टेप चार का तीन में बारा प्लस पांच का एक में करोगे तो पांच और फिर अब आधी भासा नहीं छोड़ना चाहिए आपना देस अपना भेश और अपनी बोली यह नहीं छोड़ना चाहिए चलो अगे तीफिले बीच-बीच में आधी बोल देते हैं जीसे समझ में आता रहे है कि हम है कि तो चार्ती हुआ याई बारा पांच इकम पांच और इसको लिख ली जिए ये पहला था सिकेंड वाले में आओ जितना वही कंडिडेट जुड़ा हा ना भाई असा भाई बिल्कुल एक दम दिल लगाए कि देख्या जतना दिल उसे लगाए रहा जोन भाग गए उतना दिल लगाए लिया एक बार देखा जिन्दगी तर्जे जालो एका केतना जने कह लेबा केतना जने ना कह पहूँ भाई बता इमांदारिस बताया जूट ना बोला बिल्कुल भी कि सबब्समाद आए ना एक दम मस्त एक दम पूरा आवत आए ना कौनो कमी ना थोड़ा बहुत कौनो कोर का सब्सक्राइब नहीं ना चला फिर इस टम में का करेंगे भाई दूसरा में सेबन का छे में करेंगे कशलता है तक 9 यह करेंगे तीक है और लाष्ट वाले में का करेंगे लाष्ट वाले में सब में में करेंगे बस खतम देखो पांच का तीन में पंदरा साथ का छे में साच छंग 42 और साथ पचे 35 फटा-फट एड कर लीजिए जोड़ना सबही को आता है देखो 42 में 15 जोड़ना है इमानदारी के साथ जोड़ो हम में मान लो कुछ नहीं आता है 42 में 15 जोड़ना है हम यह मान ले कि 40 में 15 मानलो मैं थे वाले हूं माना करो भिया ना अब तब हो मान लिय हम साथ ही सुधाई ठीक छालो ने कमतल्त समझो आगर 42 में 15 जोड़ना है आप यह माझन लो कि 40 में 15 जोड़ना ठीक तो 40 में 15 जोड़ना 40 में 10 जोड़ोंगे 50 और 5 जोड़ोंगे 55 मतलब 40 में 15 जोड़ पच्च पन हुआ और चुकि 40 नहीं था दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा इसको दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा यह होगा तावन बटा प्यतिस हो गया अन्सर कुसुम सोनकर समझ में आया अंजली राव अनुप कुस्वाहा अजय सिंग दीपक कुमार भावना पाल अनीशा और दूसरा जो लोग नहीं समझता है होंगे का बोल दिया बकर बकर तो लोग ऐसे कर लिया करो भया यह पंदरा में जोड़ाय का है का अब आलिस आई फे लिखा ना यार पांदूश साथ चारेक पांच सत्तावन तब हो आए बात तो भई तो यह था आपका क्रास मल्टीपल मेथेड अच्छा तो तु सबही कर सीख गवा बटा ना भाई यह तेक थी बतादा फिर लगे हाथ चला चलो बताओ तेरा बटा पांच प्लफ साथ बटा ग्यारा इसको कितने लोग बता लेंगे इमांदारी के साथ बताओ चलो सब लोग बता लेंगे बना पक्का मन्जू समझ में आ रहा है कि अ प्रिया जी कह रहीं कि आप ने कहा थो आज कि लाफ beste नहीं ओगी यह हमनी किल चुछ गहा था कि नहीं होगी ऑच करegenर कहा था कल कंई चलो आओ अगे बटे इनको क्या करेंगे सबसे पहला में क्रास मल्टीपल करेंगे भाई मेरे क्रास मल्टीपल यहां तक लगे पहला इस्टैप आप सब डिस्मिस करें राइव सी में जुन सरका करेंगे इनका एमे करेंगे यह सिकेंड बाला स्टैप तो पहला इस्टेप में कर लो 11 का 13 में 11 का 13 में गुड़ा करना फीक लो पहले से सिखाया हूँ आपको बच्पन से ही जवानी बुढ़ापी आ गई फिर भी नहीं सीखेका देखो फिर यहीं 33 का 13 हाफी लावा कितना तीन ग्यारा एकं ग्यारा ग्यारा तीन अरे बारा ध्यार चविडा कि 143 का मतलब बहुत से लोग समझ गया होंगे बच्पन में कितने लोग समझ गया 143 अब अगर तुम 143 नहीं समझे तो समझ लो कि तुम जनसंख्या गिंती पए काम आओगे और कुछ नहीं चलो देखो आगे ऐसी बात नहीं है जो लोग समझ गये और बाद हो गए देखो पांच सते 35 और ग्यारा का पांच में 55 कहते हैं ना जिंदेगी में कुछ चीज ना समझो तब ही अच्छा होता है कुछ चीजों से अंजान होना जरूरी होता है कि जोड़ लेंगे कितना आएगा कि द्लम कि प्टाप्ट इमांदारी के साथ बताओ यार कितना आएगा जोड़के को जोड़ देखो आए जोड़े बताते हुं द्लम कि यह 403 43 है हम उब्यकुल तो चालिस में जब 35 जोड़ोंगे तो चालिस में 35 जोड़ोंगे 75 यानि तो बिना कॉनों दिमाग लगाए 178 बटा पच्पन आए और दिमाग लाइग लिखा इसे हैं यह बढ़का 143 बै तुम लाले ललका है को लिख रहा बर बर चल अए फे पांती नाट्स यह आया ना अरे बीच में सेबन लिखा है लकवा मार गया उसको तोड़ा होगे ठंडी म सबाइक समाज में आवा ना पक्का एकदम इमांदारिस बताया जूट ना बोला ना आए दुबारा बताओ तिबारा बताओ चार बार बताओ उल्लू समझ रखेया का 25 बार बता हुआ है अरे बोल दी था इसे मोटिवेट करें लिए बाकी बताई ना उत्तावार वीडियो बार बार देख सकते हो अगर नहीं समझ में आया एक चीज और बता दें इसी में लगे हाथ सभी को समझ में आ गया तो बढ़िया है ठीक है अच्छी बात है एक चोटा समय बीच में सवाल भी पूछूंगा फिर इस टॉपिक पर चलूंगा क्योंकि थोड़ा आपका दिमा अनिशा रूबी अर्बिन सोनम सलोक यादो कुसुम कोमल सुजाता सुजल तो सबसे छोटी अभाजy संख्या ऐसी संख्या जिसका फैक्टर सिर्फ और सिर्फ वो संख्या खुद हो और वन हो बाकी और कोई दूर दूर तक ना हो वो अभाज वहीं है वहां न ना ख़ाज्जे से महाद कर लोग्या ना बहाज्य होती है । होती है दो की एक और खासियत होती है जैसे लंका में रामड की नगरी में महाराज विशन जी थे जो स्री राम परभूजी के साथ थे राच्छसों के बीच में होते हुए भी ऐसे यह यह कहें को बाकि सभी संख्याइग क्या होती है तो भाज जरूर होती है जैसे आज की टाइम में कोई मंत्री भी धायक है या लगा दिबाडमेंट में है और वो फीर खोरना हो लट खोरना हो कुई एक हैसा समझरे हो के ॐट pessimरी में refrigeration आने के बाद लोग ऐसा प्राया हो जाते हैं चलो आगे देखो तीन बटा पांच अब तो सबही कर लोगे आरपका लिखे भालतू कि नहीं नो बटा 21 इनको जोड़के बताओ कितना आएगा फिर हम थोड़ा उर आगे बढ़ते हैं हमारी कोशिस है कि जिनको गड़ित नहीं आती सबको सिखाएं बस एक है उद्देश से है कर लेंगे ना सभी ठीक है तो अभी तक हमने सीखा प्यारे साथियों की दो पदों की जो भिन है उनको दो तरीके से कैसे हल करेंगे यानि क्रास मल्टीपल ल्सीम हमने आपको नहीं बताया उस मेथर्ड से अब वो मेथर्ड भी उच करेंगे आओ चलो देखते हैं हम इसी बिन को पकड़ेंगे जो यहां हल किये थे ल्सीम मेथर्ड से चलो अब ल्सीम मेथर्ड से देखेंगे यहां पर लिख लो चाहिए अच्छा लगेगा अगले पेच पर लिखें क्या तेरा पांच साथ ग्यारा यहीं अल कर लेंगे यार लिखो एल फियम विधी फे उपर जा रहा है काई यह उपर नजा भी समय नहीं हुआ देखो भईया समझो सब्भई तेरा बटा पांच साथ बटा ग्यारा लसीम मेथर्ड में भिन्नो के हरो का लसीम निकालेंगे यानि पांच और ग्यारा का लसीम निकालेंगे तो पांच और ग्यारा के लसीम क्या होगा प्यारें पच्पन होगा लसीम करना आपको आना चाहिए मैं आल्रेडी सिखा चुका हूँ ठीक है यह पहला इस्टफ हो गया उसके बाद क्या करोगे जो एल्सीम आया उसी में यानि पच्पन में पहली भिन का जो हर है यानि फ़र्ष्ट भिन नहीं है इसका हर पांच इससे भाग करोगे भाग करके देख लो सभी को भाग करना आता इतना समझदार तुम बच्पन से ही पैदा हुए थे है है भाग फ़ा आया 11 और हमेंज सिर्क इतने से मतलब है इसको पकड़ेह को और इसकी अंस में करेंगे घ्ला से देखना है फिर पहली बिनिके हर्स से यह में भाग करेंगे फिर जो भागफल आएगा उसमें पहली बिननी के अंस का गुड़ा करेंगे यानि 11 का 13 में गुड़ा करेंगे ठीक है तो 13 एकम 13 का 3 हाफी लेक 13 एक 14 14 ठीक यह हो गया पहला इस्टप इसमें खतम एक और दूसरा पहलू इसमें है कि जो LCM आया इसके साथ जो सेवा पहली बिनन के साथ की गई वही दूसरे के साथ भी करेंगे यानि 11 से अब इसको भाग करेंगे ठीक है तो जो भागफल आया यानि 5 उसका गुड़ा पहली बिनन नहीं दूसरी भिन्न के अंस में करेंगे यानि 5 का 7 में मतलब 35 ठीक है ना भया तो फिर क्या करोगे आप इनको जोड़ दोगे 5, 3, 8 और 178 बटा पच्पन ठीक है हो गया कोई दिक्कत ना किसी को किसी को कोई दिक्कत तो मुझे बताओ जल्दी इमानदारी के साथ अच्छा एक बार आप बताओ प्यारफे एक बात बताओ तुम कौन सा ने ने वो यादों में मरने वाली बात मैंने पूछूँगा वो तो जिसको पूछना वही पूछेगा बस तुम्ही एक बात बताओ कि तुम्हें ये बी वाला तरीका था जादा अच्छा लगा या फिर ये ए वाला तरीका अच्छा लगा इमानदारी के साथ ये क्रास मल्टीपल में थेड़ था ये लसीम वाला था ये या बी दोनों में से कौन सा अच्छा लगा इसमें थोड़ा गंदा कर दिया गया अलग बात है वाकी सही है सामेंट में आप लोग ये या बी जरूर लिखेंगे फलाने लोग के 108 कहां से आवा हो अजय सिंग अर्चना सौरब यादों ने सबसे पहले बताया है बहुत अच्छा सौरब बीबी नुझत बानू आवद बायना मतलब समाझ में आवद बायना सबाई के पूपे शेतुरबेदी कह रहे है ए वाला यानि क्रास मल्टीपल है भाईया डेखो न जो ची सिंदेगा लगत था उच्छा होतना एं देख fringe का वही बात है लड़कमान वह चाहत है अजल देखो उन आशिकों के जिनको दर्ध सुबा उस वाली आता है कमेंट वाले में सब्सक्षा होता कि आप खुलते निद आती है और फोन कान में लगा लएंगे तो पूरा रात बर करेंगे उसमें कोई दिक्कत नहीं है उसमें नीद नहीं आएगी क्योंकि अच्छा लगता है लेकिन अच्छा होता नहीं उसका परिड़ाम बड़ा खतरनाक होता है समझ रहे हो उसमें जो बीमारी होती है उसका कहीं समझो यहां पर कैसे समझो समझो यह तरीका आप छोटे फ्रेट्शन में लगा सकते हो अगर दो इपद में है यहां पर देखो आगे लांग टाइम के लिए यह वाला तरीका साही नहीं है कैसे जैसे अगर मैंने दे दिया ऐसे फ्रेकफन 1 अपान 3 प्लस 5 अपान 7 प्लस 8 अपान 4 चार नहीं मान लो इसको 6 अब बताओ यह में करास मल्टीपल वाले में उलच जाओगे यह में इसका इधरह नियाच करोगे इधर इधर करोगे पन्तर फिर पर यह थोड़ा सा अर्टपता हो जाएगा इनको लग रहा है अगचे लोगए अब बताओ अब वोलत जाएगा कि नहीं इसको आफान किसे कर सकते हो आय समझ में सबही क्यावत बैना गरी में पूरा हिंदी बोलिये तो भाया कहां में अंग्रेजी बोलता ही हिंदी है तो बोलता ही ना और इंडियम रहे कि अगर तुमा एक को लोग आवधी नावे तो फिर नहीं है आवधी आवे चाहिए सब कर दो आईए अब बात करते हैं हम अपने स्टेप बाई स्टेप में ही चलेंगे फिलहाल चोड़िए LCM मेथड में कुछ और भी कुश्चन करवाएंगे क्योंकि हमारी कोशी से सब को आना चाहिए और बहुत छोटे छोटे कुश्चन ही हम लेके चलेंगे हाई फाई यहां पर नहीं नौ बटा पांच साथ बटा तीन इनको क्या करेंगे LCM मेथड से हल करेंगे कितने लोग कर लेंगे कितने लोग कर लोगे भाई यहां पांच और तीन का सबसे पहले LCM करेंगे देखो यहां पर लिख देता हूँ पहला स्टेप LCM तो पांच तीन का LCM होगा पंदरा LCM करना सिखा चुका हूँ पिछली कलासों में दूसरा स्टेप में पहली भिन्न के हर फे LCM में भाग तथा भाग फल फे पहली भिन्न के अंच में गुड़ा यही परकिरिया आप दूसरी भिन्न के साथ भी करो गया ऐसा ही बेवहार बस LCM हो गया पहली भिन्न के हर से LCM में भाग पहली भिन्न के हर भिया है 5 LCM 15 तो 5 से भाग करबा सवहीत केतना आए तीन आए न फिर क्या कहता है भाग फल से पहली भिन्न के अंस में गुड़ा यानि भाग फल यानि तीन से पहली भिन्न के अंस यानि 9 में गुड़ा तो 9,3,27 ठीक अब क्या करेंगे जो LCM आया है उसी में दूसर की भिन्न के हर्फ से भाग तीन से फिर से भाग करोगे कितना पंदरा में करल भाया तीन से पंदरा में भाग करोगे पांच आएगा और पांच का साथ में गुड़ा 35 भाग करके देखो वही परकिरिया दूसरे भिन्न के साथ भी किया जोड़ लेंगे साथ पांच बारा का दो हाफी लाया एक और तीन दो पांच एक छे यह हो गया बस ख़तम किसी को कोई दिक्कात नहीं ना सबही की समझ माई गना एक दम बढ़िया जिनको कोई परकार की इंक्वाइरी करनी है कुछ कहना है नीचे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर दिखाय जा रहे हैं उस पर संपर करिए इमानदारी के साथ खुब बुजाईए ठीक है जितना पूछना उतना पूछिए यह हो गया LCM मेथेड उमीद है कि सभी को समझ में आया अब देखिए यार देखो भाई क्लास का जो टाइम है ना वो तो मुझे लगता ओबर हो गया क्योंकि 40-45 मिनट फे जादा की कलास आप लोग बाद में देखते नहीं हो लेकिन संख्या भी बन रही है तो मैं चला दूँ और बड़ी कलास क्या क्या कहना आप सभी का डीलेड वालों से ना मेरा दिल तूट गया एक दम सही बता रहा हूं लब ब्रेक अप हो गया एक प्रकार से क्योंकि ये लोग class को ना तो share करें ना like करें संख्या बनती नहीं है इसलिए मैं DLL वालों को चलाना नहीं चाहता हूँ पता नहीं काहे को YouTube पर special एप में चलती है application में दिनकी class बड़े धामा धाम चल रही है जब दो या दो से अधिक भिन हो जब दो या दो से अधिक भिन्न हो देखिए इसमें देखिए मैं color change करता हूँ फिर वोजी color चलता है गदा देखो जब दो या दो से अधिक भिन्न हो जैसे तीन बटा साथ एक बटा पांच दन आठ बटा का लिखती भया नव नव बड़ा हो जै दो लिखो अच्छा लगेगा चलो अब बताओ इन में इनको कैसे हल करेंगे दोनों तरीका में बताओंगा बहुत ही प्यार से देखना एक दम आराम से देखना अच्छे से ठीक है डी एलड की कलास PBR स्टडी आप के अंदर चल रही है यूटूब पर अभी हम थोड़ा बंद किये हैं हमारी कोशिस है यूटूब पर लाएंगे लेकिन आप लोग लाइक सेर नहीं करते संख्या नहीं जूड़ते इफ लिए नहीं ला रहे हैं जो डी एलड वाले कंडिड अब इनको हल करने का वही एक तरीका है एल्सीय मेथड़ सबसे पहले साथियों करते हैं इनके हरों का एल्फियम यानि साथ पांच और दो का एल्सीयम हो जाएगा सत्तर शाहीं बोल रहा होंगे नहीं बाइ साथ का एल्सीयम होगा सत्तर शाहीं बोल रहा हूं कैसे को इनका आपसमे कोई कौमन फैक्टर नहीं ऐ है इसी संख्याहे हैं जिनका आपसमे कोई कामन फैक्टर ना हो यानि उभै निष्ट facil गुढण खंड ना हो तो उनका गुड़नफल ही उनका LCM होता है ठीक है कुछ करने की जरूरत नहीं है LCM ले लिया पहला step खतम चाहिए तीन संख्या होती चाहिए तीस ही होती कोई फरक नहीं पड़ता ऐसे करते हैं दूसरा step में जो LCM आया है उसमें पहली भिन्न के हर्फे भाग करो तो यह साथ से भाग करोगे सत्तर में तो आयेगा दस इतना तोका होईन के चाहिए ना अब इतना बड़ा होई गया साथ से भाग करेंगे सत्तर में आयेगा दस और दस का तीन में गुड़ा करेंगे हो जायेगा तीस इतने में भी नहीं समझ में आ तो बताना हम भाग करना भी सिखाए हैं हम ये भी सिखाए हैं कि नौ में दूई का भाग कैसे करोगे पहाडा कैसे पढ़ते हैं पहाडा नहीं आवद तो पहाडा के ट्रिक भी सिखाए हैं सब सिखाए हैं अगर हिया नहीं समझ में आ रहा नंबर पर संपर करिए सब बताएंगे ठीक है चलो इतना देखो बुझाओ फिर बताओ मैं चलो क्यों कौनो दिक्कत कौनो प्रसानी नहीं न बढ़ियां है कि और चलो तो सत्तर में साथ का भाग किया दस आया दस का तीन में गुड़ा किया तीस आया अब दूसरे भिन में आजाओ गया सत्तर में पांच का भाग करिए exportश़ रहेगा लुझाव अगलत तीसरे भिन में आजाओ LCM में भाग करेंगे तीफरे भिनने के हर्फे यानि दो का भाग सत्तर में करेंगे 35 आएगा और 35 का आठ में गुड़ा करना है थोड़ा दरबर पड़ रहा है लो कर लो इसे कितना जाएगा आठ से कहें कर रहे हैं भाई साब आठ इसका अंस है और 35 कहां से आया था LCM में भाग करने पर दो से भाग करने के सतर में तो 35 आएगा तो आठ पंचे चालिस आप फिलाया चार आठ तरिक चौबिस चार अठ थाइस 280 सबको जोड़ लो भाईया सबको जोड़ लो यह हो जाए अची में जब 44 जोड़ोगे ना देख भाई असी में चावाली जोड़ो यहार अची में बीस जोड़ो सो हो जाएगा और वह चावालीस था तो 24 बचाएगी नहीं हुँँँट बचा है ना चलो भाई साब 44 जोड़ना है ति हो जाएगा पहला नमबर इसको 300 कर दो और 24 सही है का एक बार मैं लिक देता हूं फिर देखा जाएगा जो होगा जोड़ो इसे 4 314 324 सही तो है यह था तरीका ठीक है किसी को कोई डाउट कोई दिक्कत तो मुझे बता दो नहीं ना